अरे वहाँ नहीं, वहाँ लगा दो उसको, आईए, नमस्ते, आईए, अरे, नमस्ते इनका नाम है रगुपती, इस घर में सबसे बड़े हैं, इनका और सुपरस्टार कृष्णा का एक क्लोस कनेक्शन है वहाँ पढ़ाई करके क्रिष्णा जी सूपरस्टार बने है, ये सोच कर, ये भी उसी कॉलेज में जॉइन करके, ड्रामा करके, ट्रोफी जीतने के बाद भी, अपना टाइम बरबाद करके, या हमारा टाइम अच्छा है ये सोच कर, सिल्वर स्क्रीन पर आहीं नहीं पाए हां जी, करियम से केले आये हैं, उसका क्या करना है? जा कर उसे मार्केट पे बेच दो, तुम भी न, जा कि उसे मंड़ब में रखो न देखा इनका मजग, इनका नाम है राघव, मांगने पर तो जान भी दे सकते हैं, और मजग के साथ भाई के प्रति प्यार भी बहुत ज्यादा है इनका नाम है राजाराम, सबसे आखिर में पैदा होने के कारण, इनका सारा काम बाद में और आखिर में ही होता है गाड़ी से जाने में इतना टाइम लगा रहे हो, शादी के मंदप में जाना है हाँ हो जाएगा मालिक लड़की की साड़ी अभी तक ने आई, मौरत निकला जा रहा है, आप जार पता तो लगाईए न इन से मिलिये ये हैं सोराज़म, बड़ी चाला किसे घर की लड़की से शादी करके ये इस घर के दामाद बन चुके हैं जरा सबके नाम तो देखिए, रघुपती, राघव, राजाराम और ये मिसेस सोराज़म इनके पिता जी, अपने आपको भारतिय मानते थे, मतलब देश के भक्त, स्वतंतरता के लिए बहुत कुछ करने की सोच रखने के बाद भी कुछ नहीं कर पाये, लेकिन इन चारों को जनम दे दिया और देश की आबादी बढ़ाने में अपना कॉंट्रिब्यूशन दे दिया, और अपना कामगर के निकल दिये तो फिलहाल इस घर के बड़े हैं रघुपती जी, जॉइन फैमिली से जॉइन बिजनिस भी चला रही है वही है आरेस ब्रदर्स, और इस आरेस का एक लौता वारिस है चंदो, ये कहानी उसी की है लेकिन जानकी कहां है? जानकी, बहन की शादी है और तुम्हें पागलो जैसा डांस कर रहा है पागल जैसा क्या, इनको देखो कैसे हस रहे हैं, पसंद नहीं आता तो इंज्वाई करते क्या इंज्वाई करते हैं तो ताली बस्ती है, ऐसे हसते नहीं भाई साब, किसे कुछी पूरी भरत ने अटरब दोलो सिखा दिया ना, आप जेलो क्लासिकल डांस सिखा है, तो सोचा कुछ बनेगा, लेकिन ऐसा बनेगा नहीं सोचा था तुम चुप करो, जा के देखो, शास्तिरी जी कहां से साड़ी आई है कि नहीं उसके लिए मुझे क्यों बॉल रहे हो, बड़े मामज ने साड़ी लेने के लिए चंदू को बेजा है आप लोग तो उनकी बाते सुनते हो ना, उनकी बाते सुनते सुनते मैं बीच में अटक गया मेरी सुनत के बीच वाली रहे गए यह टॉप कैसा है? बैंगलॉर से चंदू लेकर आया है इसे बहुत अच्छा है, लेकिन चंदू का है? पता नहीं, आता ही होगा आएगा या टांग देगा मेरा चंदू टांग देने वालों में से नहीं है, हाथ पकड़के भागने वालों में से है वो तो ठीक है, लेकिन मोहरत का टाइम हो रहा है, हमें तो बहुत टेंशन हो रही है हाँ, मैं तो भागूँगी, चंदू लेकर जाने वाला है, मुझे टेंशन नहीं, तो भला आपको क्यूँ जी जा जी भाया, लड़की को मंडप में लेकर के जाना है, लेकिन अभी तक साड़ी नहीं आई तुम टेंशन मतलो, शास्त्री जी समाधि में है वो कब मर गया है, अरे पगले, समाधि का मतलब है ध्यान करना, अब उठ गयोंगे अभी आएगी क्या, बीस मिनट में हमें यहां से निकलना है, तब तक साड़ी आजाएगी ना अगले दस मिनट में यहां होगी, पता है कौन लेकर आ रहा है, जन्दू फोड़ा स्लो चलाओ भाई, मैं गिर जाओंगा, तुमारे हाट जोड़ता हूँ, क्यो इतनी स्पीड में चला रहे हो, बंडीजी मूरत का टाइम हो रहा है इंसान जिन्दा रहेगा, तो मोरत देखाओगे न, मोरत के चकर में माल डालोगे, जल्दी पहुंचने के चकर में हटी-पसली ठूट जाएगी, तुम्हारी उम्र में जूड़ जाएगी, मेरी उम्र में नहीं, थोड़ा अलाम से चलाओ भाई पंडी जम पहुंच गए, उतरी यह, कहां पहुंच गए? घर पहुंच गए? आई ये छोटे शास्त्री जी, कैसे आप? देखकर पता लगा है कैसा हूँ? क्यों, उसने आपको टेंशन दीख्या? डरा दिया इनके डर की वज़े से तो देर होगी नहीं, तो कब के पहुंच गए होते हैं? अब और देर मत करो, जाकर सपना को ये साड़ी दे दो, गणपती शास्त्री जी कैसे हैं? पाकवान कैसे होते हैं? अच्छे ही होते हैं. आप बातें कीजिए. उनका नाम यूज करके आपने अब तो पेट बर कमाया है ना? हमारा जान की बातों में बहुत और काम में कम है. परिशान मत हुए, इसको तारीफ और बेज़ेती समझ में नहीं आता. ऐसे मुर्फ को पैदा क्यों कियों है? क्या हुआ? इतना लेट क्यों? रजिस्टर मेरीज इतना असान होता है क्या? र पपी, बहुत मोटा हो गया है. इसके माँ भी मेरे साथ बहुत रहते थी. ये भी ऐसा ही है. आश्रम में था तो बहुत छोटा था. देखो अब कैसा हो गया? आज कल ना, इनसान से कुट्टों की वैल्यू ज्यादा हो गया. जिंता मत करो. इस जन में इनसान हो, लेकिन देखो, ये साड़ी में कितनी खूबसूरत लग रही है. यही दिखाने तो बुलाया है. बाद में भी देख सकते हैं, बाद में ये चांस नहीं मिलेगा. चांस क्यों नहीं मिलेगा? मतलब बाद में आप लोग शादी के कामें बिजी हो जाएंगे ना, तो देखने का चां जो, और आप लोग अपना काम करो, चलो, चलो, आपनों भी कापले लगा. चलो, पड़े पड़े सर्प्राइज देने वाले जा क्या हुआ सर्प्राइज का, बस 10 मिनिट के बाद सपना के रूमे जाकी देखी, खुदी पतल चल जाएगा. काभी समय हो गया, सर्प्राइज तो शादी में आप नहीं भी गए तो भी कुछ नहीं होगा क्योंकि यह लड़की मतलब वो बड़े घर वाली की शादी है ना तो बड़े-बड़े लोग होते हैं लेकिन इस शादी में आप ही बड़े हैं तो ओके ओके यह लो यहां साइन कर दो इनकी फोटो ले लो अगरे हैं नहीं करता तो हमारी शादी नहीं हो पाती फता है जेनरली लव मैरिज में कोई हैल्प नहीं करता लेकिन हम तोनों की आपने बहुत है भाई मेरे ड्यूटी तो पुरी हो गई अब आप लोग और मेरे पैरमंद पगड़ना उल्टा आप लोग को थैंक्स नहीं थैंक्स मत बोलिये आरे बोल ले देना यार आपने डूटी की ना उसके थैंक्स क्यों बॉस और करेक्ट है एनिवेज सपना को हमारे घर में सब प्यार करते हैं मैं तो बिलकुल फ्री था अपने घर में अरे सौरी मेरा मतलों बोल इथा आप क्या कहना चा अब क्या करोगे तुम बैक टू बलारी छे मेने के एंजिनीरिंग पूरी हो जाएगी बाद में क्या होगा देख लेंगे घर में इतना सब कुछ हो रहा है किसी को पता नहीं चला क्या वह सर्प्राइज सर्प्राइज बोल रहा था लेकिन ऐसा सर्प्राइज नहीं सोचा वो किसी से प्यार करती थी और हमें नहीं बताकर बहुत बड़ी गलती कि उसने, उन दोनों की शादी कराके उसने हम सब को बेवकूफ बनाया है, आज के बाद उसके साथ कोई बात नहीं करेगा, इस घर में उसका कोई नाम तक नहीं लेगा, समझ गया है ना? ए गोबी, इदर आ, क्या हुआ? चंदू का है रहे? वो सब अंदवे हैं, हारने वाला कहीं भी हो, एक ही बात है रहे? औरेक्ट है, भाई वो हमको भी यही बहुत है, अब यह लोकल होकर नोन लोकल लोको के साथ घुम रहा है, सब लोग सुनों, हमारे चंदू के परसनल प्र किया है, आप सब तो अच्छी तरह से जानते हैं, कि मैं किसी की भी मदद करने के लिए हमिश्य तक्यार रहता हूँ, हट हो गया, लड़की मारेगी तो हट नहीं होगा, क्या, मैं भी गरीब स्टुडेंट हूँ, यह लो, मैं खुद गरीब हूँ, हेलो, हेलो, मैं रिलाइ मतलब सब लोग साथ में होते हैं, फिर फोन क्यों, मतलब आपकी फैमिली में कोई बाहर पढ़ाई कर रहा हूँ, तो उसके साथ भी आप बात कर सकते हो, देखो, ऐसा कोई भी हमारे कर में नहीं है, हलो, क्या मा, बड़े पापा का गुसा कम नहीं हुआए गया, रॉंग न थैंक्स है लाट, इसलिए आपकी जैसे यंग टैलेंटेड लोगों के लिए, हम एक शोक अंडग कर रहे हैं, उसमें आपको जरूर पार्टिसिट करना है, मैं आपने घरवालों से पूछ के बताऊंगा, ओके, राजु मामा, रेडियो सिटी के लोगों ने मेरा डांस प्र तुम्हारे साथ एक रेडियो प्रोग्राम करना है, तुम्हारी आवाई सुनकर सौरा प्रोग्राम क्लोज, सौरी सुदा, मेरी आंटी जरावनी आवाज है, मेरे बड़े मामा जी बात करेंगे, वी विल टॉक लेर, तुम अपनी आवाज बदल सकते हो, हमारे दिल को नही हाई, क्या चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, तुम होस्टल में रहती हो ना, ममी टैली नहीं होते है, बहुत फ्रीडियम होते है, उस फ्रीडियम का एडवांटेज उठा लो, शट आप, मैं इतनी किरी हुए लड़की नहीं हूँ, अप स्पेशल भी होते तो कोई बात नहीं क्यों है याँ किश आप इसका यार यए है कुछ नहीं वह भाई बिना मतलब को तुने कुछ नहीं वह आप हुस्टल में बहुत फरीडियम होता है ना, बस वो यूस करने को बोलाता और कुछ नहीं बस इतना ही उसी के लिए तो रो रही है, ये कुछ बोल रह थाना, इसका प्रीडम फैटर रेग्या प्रीडम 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 प्रीड़ मज़ता है रड़की नटीगों सताएगा इतने हीवत तेरी अध्याइब बाहर से यहां के लोकल बंदे को मार रहा है अच्छा नहीं होगा मुझे जो अच्छा लगा हूँ अपकुछ नियुक्त वह सब्सक्राइब करना हूँ तो आपने आने में थोड़ी से देर कर दी वर्ना डाउट क्लियर हो जाता यह नहीं चलेगा तुम दोनों के तेवर से ही मैं सब समझ गया हूँ चलो जाए आपर तेरी तो दो हूँ चाहँ टो भासे हो इसैंहित कर दी मैं सरद को कर श्रोब्सदीट! यूए! अभसे नौरूल्स औिसीको चोर नमाद बद्चला! ग्ओ! सबस्क बास घस यह थis पाल पाल कॉल तंदू वो लो गलत गेम खेल रहे हैं हम भी ऐसा ही खेलेंगे समझ गये ना जलो इंदर पाल इंदर इंदर अcol ल होना मल्यत से खरता तंद है आपिज के अश्ट चीज हो बंदर ना उआ पांति तंदू वह इंदू वह ढ़िए और कर दो वारा! कर दो कर दो! येस! येस! सिस्केतो! हम जीत कर एंजॉय करने के लिए और तुम लोग हार कर फील होने के लिए हमने गेब नहीं खेलाया तो यह जगड़ा क्यों वैसे हमारी बीच में जगड़ा क्या है वे तुम लोकल और हम नॉन लोकल बस इतना ही ना कुछ दिनों में कॉलिज खत्म हो जाएगा और उसके बात हम अलग हो जाएंगे तो लास्ट फ्यू डेज में हम मिलकर एंजॉय करेंगे कैसे एंजॉय करें उसने मेरा मूद और दिय सामने वाले को दुश्मनी का फील दोगे तो वो भी हमें दुश्मनी समझेगा और दोस्ती का फील करवाओगे तो दोस्त समझेगा के लिए मैं रडी हो चार साल चार दिन जैसे निकल गए हैं ए राजू अपने कपड़े पैक मत करना क्या मतलब यहीं कंट्यूने रहूंगा डाउट है क्या डाउट नहीं फिक्स है तुमने तो अच्छा ही लिखा ना सूपर एटी परसेंट फिर तो मैं यहां नहीं रोखूँगा तो मारे आउंसर शीट पर मैंने अपना नंबर लिख रहा है तुम लोग अभी तक तयार नहीं हुए हो और तुम यहां बैठे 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 क्या सोच रहे हो उस दिन स्कॉर्पियो में जिस लड़की को देखा था अब तक उसी लड़की के बारे में सोच रहा है तेरी कि अगर में नहीं मिला तो वो मर जाएगा तो अगर मैं नहीं मिला तो वो मर जाएगी कब है उसकी शादी आज ही है सब लास्ट मिनिट पर बताएगा तूजा के शादी की तैयारी कर मैं लड़की को लेकिया आता हूं अले मेरे लिए तुम लोग इस जमेले में क्यों पट रहे हो यहां पर रोकेंगे तो फस जाएंगे आप लोग शादी करवाई है मैं चलता ह लेकिन बाहर की शादी में असा नहीं कर सकते मेरी बात मानो और चुप्चाप बी एर पी के घर चलो राम पापो शादी के मंडप का नाम के है पूछ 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 कौन है आप देखने में तो सब खतरना गुंडे लग रहे हैं लगता है ने देखकर ही गुपी यहां से भ लड़की को यहां से लेके ही जाना है कि तुम लोग टेंशन मतलो यह देखो में कुछ लेकर आया हूं क्या है क्लोरोफार्म इसके स्प्रेस से इंसान भी यह ठीक से काम करता है तुम ने चेक किया है अब ये क्या कर दिया हम्द्धा बागल है कि हर बात में मसा अपने पर तो किस पर मारू जो बहुत सवाल पूछेगा उस पर मारे बहुत मतलब ठीक है तीसरा पूछेगा तो मारे देना है अरे जल्दी उतरो बाबा जीजा जीसे डाउन पड़वाओगी क्या आप ऐसा बोलते हो लेकिन नाइडू जी आपको याद रखेंगे क्या अरे यह सब या अरे इतने नजदी की हो के दूर से क्यूं बात करें जी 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 आओ बुर्खे में कोन है हमारा सैदून लाइडू है उनकी बहुए ऐसा है क्या अच्छा जो भाग के शादी की ती होई है यह रिष्टे में मेरे लेगेगी देखा आधर कास्ट में भी हमारे रिलेशन है अ हमारे आदमी आरे तुम चलो यह कोन है आरे बहुत बड़ी कानी जी बाल मता को है तुम चलो चलो बैटी पूजा बुआ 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 प्लीज मुझे शादी नहीं करनी प्लीज मुझे पता है बैटी इसलिए बोल रहे हूं तुम कैसे भी करके यहां से भाग जाओ मैं जाकर उन लोगा पर रोकती हूं हां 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 हम दुलन के फ्रेंड्स हैं उसे मिलने आ है थोड़ी दिर में नीची आएगी वहीं पर मिलना इसको मसकट जाना तो फ्राइट का टाइम हो जागा इसलिए हम चलो जाओ खुराजु भाई मैं यहां पर रुख के नज़र रखता हूं आप उसको लिखराओ हां ठीक है दुलन किस रूम में वहीं रूम है थेंक यू कौन है आप लोग तुम रखो क्या चाहिए वह क्या है कि तुम चुप रहो आप चलिए वाट अरे सब शत्याना स्कर्द्या देख रहें अरे जल्दी से बुर्का उतारों अरे संजासी जी क्या हुआ चाची को क्या हुआ परिखनेंट है क्या मामा जी कैसे वाप कैसा है तुम्हारे बेटा बहुत बड़ा हो गया उसको कब तुमने देखा अरे अभी शादी में कब देखा आख अरे बुर्के में भी कोई साथ में थी तुमारे दिमाग को कुछ ऑग आ जाओ डॉक्टर का दिखाओ आरे तुमार मेरे दिमाग में कुछ हो गया है यकीन करो मैं सही कह रहा हूं क्या हो गया है आपका अरेंज्मेंट देखर बेहोश हो गई हॉस्पिटल लेगी जाना है है जल्दी कर बढ़ो जल्दी आप चल भागो है भाई लड़की नहीं दिख रही है भाई इसकी तो मुहरत पर शादी होनी चाहिए या प्यार करने वाली लड़की के साथ ये क्या बात कर रहें तुम क्या क्या हमने अपनी जान दाउपा लगा कर तुम्हारे लिए लड़की को लेकर आए इतना घमंड है इसको अहां मुझसे चोटा होकर भी मुझ पर रहां तुटा क्या राजू मैरे प्यार पर और उंगली उठाओ क्या मैं चुप रहूँगा लेगिंपनी कॉनelt вами पूछ रहा हूं पहले तुम बता लड़की कौनैं रुको आप लोग ये लड़की शादी के मंडप से भाग कराई है मेरे बेटे से प्यार करती इसलिए बाग कर रही है एक मिनुट रुगी है मंडप का नाम क्या बताया था सुमा शादी का मंडप यार और तूने क्या पताया था नाम बदल दिया इसलिए गडबड हो गई सौरी श्र्याश्यासर तो फेर वोलोरी उरिया खाना तो भागी जाओ जले है यहां घर चल्रा और यारांट सुरे यह को और है को कौन है आप लोग मैं कहा हूँ सारी मैडब मेरे फ्रेंड की लवर सोचकर मैंने आपको उगलती से उठा लिया है रहली है थाइंक्यू थाइंक्यू सोबच आपने मेरी बहुत बड़ी है थाइप कर दी क्लोरोफॉर्म की वज़े से कहीं दिमाग तो नहीं खराब हो गया लो यहां से जान ही पाओगे ऐसा क्यों कम कम क्यूटी पाए वहां देखो इतनी सारी कार क्यों आ रहे हैं वहां देखो यहां कई को शूटिंग वूटिंग दो नहीं चल रही है अगर मैंने बता दिया कि आप लोग मुझे यहां लेकर आए हैं तो आपके छोटी-छोटे टु ने सच बोल रहे हूं उनको सच बता के मां भी मंग लेंगे यहां फिर हाथ पैर तोड़ देंगे गल्थी हमारी है ना आपको करन मोट करना है ना हां करना है चलो-चलो लेट्सको नहीं तो सब खत्री में पढ़ जाएंगे तेरी शादी के वजह से मौत के मुह में फस गया पहले मुझे बैटने दे, थोड़ी जगह तो बना, आपको शादी पसंद नहीं है, कोई खास वजे, हेल्प कर रही हो तो अद्वांटेज मत लेना, बेवगूफ, ना खरेगी साइज, बॉड़ी की साइज सेसे, पीछे जालो, पीछे, पीछे जालो, पीछे, पीछे जालो, पीछे देखो, इए, वो बनकर, एक अकेल आदमी क्या-क्या करेगा, उसकी जगह मैं नहीं बोल सकता, एक बार पीछे देखो, इए, पास, आँ, पास, आँ, इस, तो, इस, जबदी, चलाओ न, फुल स्पीड में चला रहा हूँ, खड़ी गया तो मुझे कुछ नहीं करें प बार ई वह हैुइँ, सबुन के नहीं चला सकते हैं, यह, जब मेंे तरफ है, जब में दर्वाजा, कहां जा रहा हैं, यह, जब नहीं दोहा हूँ, आज जा रहा हैं, इस, बढूशक में। कि कि अधर लोगो कि अधर दो आधा दो अधर है अधर पेट हैं तो कि अधर है यह दो आधर को यहीज़ोड़ कर दाएंगे यही रहना है क्या वो लोग हार हैं चल्दी चलो रगजा आजम चलो जलने.. चलो इस तरफ अरे आजाए इदें अरे अरे बापने दादा जी की निशानी थी वो गाड़ी उसे नोड़कर पैदल चलना पड़ रहा अरे वो लड़की का हैज हमारी जान बजगा और तुम्हें लड़की की जबड़ी इस अगर वो लोग तो यहां बुचपत है अरे सुन अगर वो जल्दी चलो उसको छोड़कर गल्टी कर दी है थैंक्स चंतु इतने दिन तक मेरा इखाकर मेरी कार से सेंपथी दिखा रहे हैं आपकी बेकार कर नहीं करना हूं बेकार की कार जब मैंने टैन पास की थी तो मेरे दादा जी ने मुझे एनाम में दी थी और मुझे आजिर भाई ये टॉपिक आपके मरे वे दादाची के बारे में नहीं है उस लड़की का क्या हुआ होगा प्रान पत्ने के बाद भी तुम्हें लड़की दिखाई दे यह क्या वो बात नहीं रहे उस लड़की को भी शादी पसंद नहीं थी ना अच्छा ये बता तू क्या बिन पसंद वाले शादी को रोपने के पैदा हुए हो इसको सही का अटम ने सेट बिल सेट वह है देखा मिनल वाटर चिकन तंदूरी ये सब आमने कब और किया तूने ये मिनल वाटर और चिकन तंदूरी खाया सेट उस मैडम ने तुम लोग सच में मर्द हो या नहीं हां एक लड़की खत्रे में है और तुम लोग उसे छोड़कर चले गए अकुडू मूवी देखी है क्या उसमें सौ लोग के पीछा कड़े पर भी महेश बाबू लड़की का हाथ नहीं छोड़ते हैं वह है असली मर्द महेश बाबू इंडिया के बारे में कितना अच्छा सोच रही थी तुम तो बहुता हुझ ना को में नियुक sect इस मोटे का नाम मोहन है यह लड़की रभूला सब लोग अपना नाम याद रखना अपना नाम क्यों आपको आपको नाम याद रखने के लिए का अरे दनेया तुम जा के बिल दे कर आओ जो भाई खुद का नाम डाइनमिक रखे मेरा नम धनिया क्यों रख दिया मुझे अच्छे नहीं लगा सुनो कर्णूल तक यही रहने दो उसके बाद याद ही नहीं रहेगा यह सारोफ है क्यों टिप के लिए लेट्स को आप सब लोग कब से फ्रेंट्स हों सब लोग बहुत प्लोज हो ना शांत रहो मैं रोकता हूं भाई साब नमस्य साब लेट लेट अब अब अपने दादा जी के पास पहुंच गया होता तुम मांगोगे तो लिफ्ट कैसे मिलेगी धन्या तुम पीछे आओ और तुम मेरे साथ आओ छुप जाओ हवा में लिफ्ट करा दे हाइवे पर लड़कियां बहुत अच्छा है हैदराबाद तो नहीं कम से कम यहीं काम हो जाएगा संतोश हाई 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 बेबीस हाट कन आ डू फर यू लिफ्ट चाहे आप कहें तो जान देदू ने ने आप मर गये तो हमें तोनों बैठ जाओ रास्ते में और जोग सुनाना ठीक है तैंक यू अरे हावा कम है क्या शीटी को बजा रही हो तुम लोग कौन हो हाँ तब तो मैं तुमसे सूट के सुट वाँगा वैसे तुम्हें कहा जाना है डालिंग मुझे बस करनूल तक ड्रॉप कर दीजे हमें है बैठ चुपकर काले कोवे आइम संतोष संतोष रेड़ी मेरे चाहने वाले मुझे हैपी रेड़ी कहके बुलाते हैं अपनी शादी से भागे आई हो आपके जैसे एजट बंदे के साथ बिना पसंद इसकी शादी हो रही थी ना इसलिए भाग कर आगे यह कोई है तुम्हा आना है लेकिन काम नए चलो बाकी बाते सफर में करेंगे फिर वहां पर है आप जाका रहे हो वीकंड एंजवाइक करने के लिए हैदर अछारों बुरा हफ्ता मेहनत करके यहां एंजोइप करने के लिए जा रहे है मेहनत किस चीडिया का नाम है वो तो अभी मैंने सुना ही पुरा वी क्या करते हो बस वीकेंड का वेट करता हूँ इसलिए वेट भी बहुत बढ़ गड़िया है मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है क्या बोला तुमने? पेरेंट्स को कमाने के लिए मैरत नहीं करनी चाहिए उससे होता क्या है? फिर भीट आपके जैसा हो जाता है मैं सीडीज लेकर आता हूँ उसके बाद मूड का गेटप चेंज गेटप तो हमें भी चेंज करना पड़ेगा एक्सक्यूज मी इसक्यूज में वेस्टन आपट्विट्स? इंगलेश सिर्फ हमको यह नहीं बलकि इनको भी पता होनी चाहिए इनको भी पता होनी चाहिए यह अच्छा ब्राइट और फ्लैशी है देखो फिर यह नहीं चाहिए त्राइल रूम का है चलो भाई जल्दी से आजाए अरे वाँ गोल्ड ज़रा रुप वाँ सिंट्रेला प्यूर्टिफुल यह गिफ्ट पैक कर दो थैंक्स धनिया थैंक्स मुझे आपको बोलना चाहिए इतना अच्छा गिफ्ट सेलेक्ट करने के लिए यह मेरे लिए नहीं है आपको लिफ्ट दी है गिफ्ट भी चाहिए सच में बहुत खड़ू साथ में हो तुम लेकर मैं आया सीडीज वह गाड़ी तुम्हारी है क्या हां है लेकिन क्यों हाइ अच लोग थी उसे पांक लोग शादी के मंडप से उठाकर लाई थे आथ़ अभी vara कहा है मैंने कहा ना हाथ दाओ वरना हाथ तोड़ोगा और ही कुछ जानना है क्या चल बता कहां है वो लोग यह लड़की यहां पे आई थी क्या कहा है वो कपड़े खरत का चले गई सार तुम उस्तरब चाओ तुम उस्तरब चाओ जाके बस्टाप पे देखो मैं भाई को फोन करता है यह लड़की के लावा किसी कुछ आनते भी नहीं है इससे पता है जब तक वो ना मिले से छोड़ना मत लेके जाए पूसे नहीं पता आरे नेचे उतारो उतारो आप क्या करें ह यह से ही रहेंगे थोड़ी देर यहां रहकर क्या करना ही यह सुचेंगे पर्फियूम बहुत अच्छा है कौन सा ब्रांड है एड्वांटेज मत लेना अरे यहां सांस लेना मुश्किल है एड्वांटेज क्या लूँगा चल रिचार्ज कर कि अधिनल क्यों नहीं आरा है आपको रिलेस्टिस में मिल जाए अभाबर रिस्ट्रेशन पहुंच गया अब किसी भी गारी में चड़ जा रहे हैं अब किसी बीगारी में चल जा रहे हैं चलो जल्दी और उसके बिच्छ निए चलारा हुआ है जडी, चलो चलिई, चलो, ट्रेड चलीं गया सब लोग चल्दि आओ नहीं न निकलजएगी चलो, आजा फकलो, आओ चल्दी, आओ पुझकर चल्दी, हाटो अप्ना हाट जल्डि। यदॉ चल्डियों चलो, आज brewing पू़ज। पू़जह unused पू़ज। पूज्च आपईऑ़ झाओ़ भ Nurse पू़ज। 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 पू़जब पू़ज। और हैंगड़ मारे चिल्लाव मत पुसुर लेगा चुलाओ तो बीए रुपो केस हैं क उपपी ** आ तो लेगा अद्वांटिस मत लेन सब्सक्राइब यह वेस्ट रोड इस तरफ होना चाहिए कितनी बार बोलना पड़ेगा क्या हुआ और एक बार हाथ लगाया तो जगड़ा क्यों चाहिए ऐसे चलेंगे तो रोड कब आएगा मुझे कैसे पता ट्राय करना पड़ेगा पकड़ के ट्रेन में खीच रहा था ले जो उसको पकड़ने के लिए इतनी दूर आया हूं मैं मुझे सब कुछ पता है हां दो वहां मंदिर में तुम्हारे फ्रेंड्स छोड़ने को बोल रहे थी पर तुमने कनवेंस कर लिया धाबा में भी तुमने उनको कुछ कहानी सुना कर कर लिया यह सब मुझे पता नहीं ह जानती हूं अरे बापरे वाँ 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 सोचा लड़की बेचरी अकिली मुसीबत में तो इसकी हेल्प कर दू तो इतनी घटिया सोच है इस जंगल में अकेला छोड़कर जाओंगा ना तब पता चलेगा जा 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 यह जंगल मेरे लिए नया नहीं है अमेरिका म सब्सक्राइब करो मैं हाथ चूड़कर माफी मांगती हो नहीं तो भगवान के पास चली जाओगी अरे आरा हो रुचाओ क्यों चिला रही हो मुझे से अच्छे इंसान को दुख पहुंचाओंगी ना तो ऐसे ही होगा लेकिन एक दूसरों के लिए कौन रिस्क लेता है अरे जो पकड़ता है पकड़ो कुछ भी करके बस मेरे जान बचाओ जल्दी खेखे मुझे आजओ मुझे पकड़के रखो देखने में स्लेम हो लोकिन कितनी भारी हो बोन विड्ट जदा होगा जल्दी पकड़ो यहां समल के नहीं तो मैं गिर जाओंगा अभी जो पकड़ने को बोला वो तभी बोला होता तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है क्या है वो मैंने क्या गलत बात कहिँ आ निवहां पकड़ने में कर्कुल कि यहां पकड़नले से अमधैं कि अहिए पकड़ना एसा मद बोलो बहुत अजीब लगता है आठीक यह लेकि के फ्लैट हो गए थे ना राजु भाया ने बताया मुझे आप लड़कियों को पांच मिनिट क्या में जाते हैं तो बस यहीं बाते करने लग जाती हो वह तो ठीक है लेकिन वह लड़की कौन है कहां की है फिर कहां देखेगी वह कुछ पता तो नहीं है मुझे देख गई कहा मतलब वो मुझे दिख जाई बोल रहा हूं ठीक है वो लड़की दिख भी गई तो वो तुम्हें प्यार करेगी याने इसकी क्या गैरिंटी है आपके नेगेटिव केशन्स के लिए मेरे पास जवाब नहीं है प्यार में यकीन करना ज़रूरी होता है यह सिने में डालोग म पूजा कहां चली गई रूजा अब यहां क्या कर रही हो मैं कितना टेंशन में आ पता है किस बात की टेंशन इतनी टेंशन क्यों ले रहे हो तुम टेंशन क्योंकि फिर से गिर तो नहीं गई मैं अरे धन्या पहले उस लड़की को कार में देखके फ्लैट हो गए अब कोई भी थोड़ी खूपसूरत लड़की क्या देखी बस फ्लैट हो गए अच्छा फिर तुम लड़किया हमारी बेकार सी बाते सुनकर बर्देज और वेलेंटेंड देज के गिफ्ट जो हमसे ले लेती हो और फ्लैट हो जाती हो इसे एडवांटेज मत समझ ले न आपके बरह में मैं जान सकता हूं क्या इफ यू डोंट माइंड मैं अभी अमेरिका से यहां सेटल होने के लिए आई हूँ लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स की वज़े से वापस जाना चाहती हूँ आई लौस मैं पासपोर्ट वो मिल्ले तक करनूल मैं मेरी फ्रेंड के घर में ही रहोंगी दैट सिट वाट अबवाट यू धनिया मेरा नाम धनिया नहीं है चंदू है चंदू फिर जूट क्यों बोला मेरे फ्रेंड बहुत ही होश्या है आब में एपक करना वस्तैब कर चाहती है बesंदूनी रहती। कि दो भी दमनेवे coolवे कि बीके कि वाट लाट्रार्णी बंग भालते है कि भी आहए पालता पूर्या को खुछहरों अर्या पहए वालता प्यार्णी पालता गता रार्ण ज्रमट जो और अजए लीर! एप इज हूए इप इज हाँ गवाई रिर्म एई! एप इज हो जो जो एफ इज हो जो एप झाल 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 जँ झाल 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 पाल कर दो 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 कर झाल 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 कि यह क्या हुआ तुम्हें जोट कैसे लगे कुछ नहीं है मैंने आप लोगों को बहुत परिशान किया सौरी चलो कोई बात नहीं थैंक्स यह लीजिए गहने इन्हें चेक कर लीजिए चंदू तुमको सच में कभी नहीं बूल पाऊंगी और रिली मिस यू कि बिन टच कैसे हां वहीं टच में कैसे मैंने कॉंटेक्ट डीटेल्स मनेशा को दिये हैं कितने काथ करेगा चलो भी बाए अब पूझा तुम्हारी फ्रेंड आने तक वेटिंग रूमें वेट कर लेगी तो बस चूट जाएगी चलो सुबहाई तक दूसरी बस नहीं है अमेरिका कॉल करना है अमेरिका कॉल करना है एलो हेलो गॉतम मैं पूझा बात कर रहे हूं पूझा आरियो ओके या आम फाइन उन लोगों से भाग कर अभी जस अभी करनूल पहुची हूं वाट बाट मैं पासपोर्ट और वीजा पूझा तक तक तुम कहां रहोगी करनूल में सवीता रहती है ना उसके घर में ही रहोगी अरे सवीता तो शिकागो आ गई है ना फिर अब क्या करोगी मैं कोई भी अरेंज्मेंट कर लोंगी तुम्हेरा पासपोर्ट और वीजा अरेंज करके रखो ऐल कीपिन टच वीदियो ओके बाए यज हुआ है था है कि हाँ पर जो, झाल, त। झाल, जो दो मेरी फ्रेंड सविता यहां नहीं है अमेरिका चली गई है अब मैं क्या करूं कुछ समझ नहीं आ रहा है लेकिन आप लोग फिर से क्यों आ गए इस इस फॉर यू मेरी याद की तौर पे तुम्हें देना चाहता था थेंक यू पूजा अब क्या करोगी तुम गौतम दस दिन में मेरा पासपूर्ट और वीजा आरेंज करके भेजेगा और तब दक मुझे दो दिन में हमारी यहालत हो गई है तस दिन में तो हमारी जान ही चली जाएगा अब पूजा मैं एडवांटेज ले रहा हूं ऐसा अभी भी आप लोग चंदू के बारे में सोच रहे हैं सप्तना जी की शादी उसने किस तरह से किया ममा जी अभी तक रो रहे हैं सुनो अगर आपको कुछ करना है तो इस घर में शुब कारी करके उनके दिल को थोड़ी सी खुशी दो तुमारा प्रॉब्लम क्या है समझ गय मेरा डांस गंदर्व कला है उसका अपमान करोगे तो आंखे फूट जाएंगी शादी.com में जिसने भी तुमारी फोटो देखी उसके आंख फूट गई और हम सब जगह ढूंड कर ठक चुके हैं अब तुमें कहीं से ढूंड कर लानी होगी आपकी होती वे शादी नहीं हो और नहीं होगार थे शाद़ि सेरे ठाहर कर थे कि अब पूजी यह अइन किला नगे राग आपका नशेर मेरा मेरे दादा जी देश्पक थे, इसलिए इनके नाम ऐसे रखे, मेरी मा का नम क्या पता है, सोराज्यम, सारे गर्गरती है काच्यम हाई सोनी, हावर यू, यू चबी-चबी शास्त्री जी का अश्ट्रम साहिया ना, देखा कैसे घुल मिल गई है मैं क्यों आई हूँ, आपको बताया ही ना, मेरे बारे में हो ना, मेरे मम्मी डाड़ी एक अक्सिडेंट में गुजर गए, भगवान लॉरी ने ठोका क्या तब से मैं शास्त्री जी के साथ ही रह रही हूँ, यहां गांधी मेडिकल कॉलेज में सीट मिली है, कॉलेज स्टार्ट होने के लिए और 15 डेज है, उसके पहले बुक्स, हॉस्टिल, सब कुछ देखना है गणपती शास्त्री जी मेरे लिए भगवान जैसे है, जितने दिन रहना चाहती हो, उतने दिन रहो, कुमारी, वो लगज उस कमरे में रख दो, लेकिन उसमें तो अल्रेडी सामान है, चंदू की रूम में रख दो, चंदू कौन है अंकल, वेरी बैड परसन, बैड है अंकल, आरती लीजु अंकल, आप ही लेजी आंटी, आंटी, अंकल उस ट्रोफी को देख कर इतना खुश क्यों हो रहे है, उन्हें बचपन से ही नाटक का बड़ा शौक है, एक नाटक में दुरियोधन का रोल किया था, स्टेट अवार्ड मिला है उन्हें, और वो भी उनके फेवरेट एक्टर एंटी आरजी के हाथों से, इस पूजा मेरी जान, हाँ, ये यहाँ, वो यहाँ क्यों आया है, पुछो उस से, बोलो, कहां जाना है, पता नहीं चला, इसलिए यहाँ आया, लेकिन शादी उसने की तो मुझे पे गुसा क्यों हो रहे हो, उसके साथ तो अच्छी बात कर रहे हो ना, देखा मामा जी, पूर इंदर ब्लड लेवल कम हो गया, दवाई खरिद कर पीने के लिए भी मेरे पास पैसे नहीं थे, मामा जी आपी तो दवाई पीते हैं ना, दवाई मतलब आप जो पीते हो वो नहीं मामा जी, मेडिसन, बहुत बोलता रहे, और क्या, राजु भाई के हेल्प की वज़े से त बेटी पुजा, येस अंकल, तुम शास्त्री जी के साथ रहकर आई हो, तुम जो कहोगी मैं मान लूँगा, बोलो बेटी, ऐसे इंसान को माफ करना चाहिए, एक्चली माफ नहीं करना चाहिए, अंकल, लेकिन उसका चेहरा देखकर लगता है, बाहर जी नहीं पाएगा, इ मेरी शादी फिक्स हो गई है, जो ऐसे डांस कर रही हो, किसी को मेरी निल पढ़ी है, क्यों डैडी, थैंक्यू, थैंक्स डैडी, क्यों उसे परिशां कर रहे हो, देखा ना बेटी, उसके आने के साथ घर में खुश्यां भी आ गई, मेरी बेटी की वज़े से हमसे दूर हो बच्पन से ही ऐसा है, सामने वाले की प्रॉब्लम अपनी प्रॉब्लम समझता है, गोड, बहुत अच्छी एक्टिंग की तुमने, बट वन थिंग, तुम्हें होश्यार रहना होगा, घर में सब लोग बहुत शार्प है, सब लोग तुम्हारे जैसे नहीं होते ना, वाट मैंने कहा, इस घर में सब लोग तुम्हारे जैसे हैं, कमिंग तु दपॉइंट, तुमको हिचकी आती हैं, क्या हिचकी, मतलब हिकप्स, ठीक है, लेकिन इतना हेवी करना नहीं आता, तो लाइटली करोगी तो भी कैच कर लोगा, आपसे अगर तुमको मेरे साथ बात करनी ह तो हिचकी आने जैसे एक्टिंग करना, it's a secret code between us, ए भगवान, ऐसे आइडियाज कहां से आते हैं तुमको, सी पूजा, मुझे तारीफ पसंद नहीं है, मैं तारीफ नहीं कर रही हूँ, इतना बेकार आइडिया कहां से आता है, सोच रही हूँ, और क्या बेकार का आइडि और एक आइडिया जिन्दगी बदल सकती है, कुछ पता है ने तुमको, पूरी रात प्लान किया था इस आइडिया के लिए, हाँ, टेस्टिंग, गुड, नवस्तिस, आईए, हुँ, खून बहुत ज्यादा बेह जाने की वज़र से पेशिंट कुमा में चला गया है, कुमा मतलब जिन्दा रहे गा लेकिन कुछ कर नहीं पाएगा, इसको याद नहीं कर पाएगा, बात नहीं कर पाएगा, arrow वरना तुम कूमा मिं आज आजओगे, नरसिमा के होश में आने से पहले जिसने इसे मारा है से खत्म करना होगा पर पहले मलना के दर्शन क्या हुआ इतने अच्छे लोगों को धोखा देना ये सब मुझे बहुत गलत लग रहा है चंदू अरे बापरे ये चली तो नहीं जागी अचा सुनो दस दिन सेफ रहने के लिए चोटा सा जूट बोलकर मैनेज करना पड़ेगा और वैसे भी धोका देना गलत होता है मैनेज करना गलत नहीं होता मैने क्या बोला भी मतलब मैने कुछ खाना मैनेज करना गलत नहीं है सही है ना अहां सही है करेक्ट है ना तो जो कर रहे है वो करेक्ट है तो इतना गिल्टी फील क्यो हो रहा है बेठी पूजा, कोई आ रहा है, तुम जाओ शबाज चंदू, कमाल किया तुने, इसे स्पीड में उसको प्यार में फसा के परमननली यही पर रख लेना है, चलो चलते हैं तुम्हें कॉलेज नहीं जाना है क्या? दादी मा, छोटे शास्त्री जी आये है ठीक है बिटा, पंडी जी के लिए कॉफी बनाओ हुँ यही कहाँ चला गया तुमने इतना बड़ा जूट क्यों बोला? मैंने कुछ जूट नहीं बोला देखा हिच की बंद हो गई, इसी को हिच की ट्रीटमेंट बोलते है थैंक यू, अंगल क्या हुआ सिगनल क्यों दे रही हो? आश्रम से छोटे शास्त्री जी आ रहे है मेरे बारे में पक्का पूछेंगे अब क्या करना है एक तरफ है प्यार का नाता मैं कहीं ना आता जाता और चोटे शास्त्री जी, कैसे हो आप? तुम कैसे हो? पूजा के आने के बाद तो जिंदगी बहुत ही अच्छी है यह पूजा कौन है? अरे वही शास्त्री जी ने आश्रम से भेजा ना डॉगी वाली? अरे शास्त्री जी, गल्ती से भी इस घर में डॉगी या पपी मत बोल दे ना क्या? बड़े पापा ने उसका नाम पूजा रखा है जैसे शिव जी के लिए नंदी वैसे ही तुमारे बड़े पापा के लिए डॉगी है ना अरे से डॉगी बोल रहे हो आप पूजा बोलू ओके है ना? ओके समझ गए ना? नमस्कार चुट शास्त्री जी गुरू जी ने चंड़ी यगे किया था आपके लिए प्रसाद भेजाए उन्हों अरे ये तो उनका प्यार हो रहा है आप बैठे है ना? कॉप्पी लिजे शास्त्री जी ये पूजा कहा है? बसाई लिए बहुत मोटी लग रही हो आपको शायद ऐसा लग रहा होगा पर ये तो खाती नहीं है बहुत शर्माती है डॉगी को भी शर्माती है सब लोग एक जैसे ही है ये काटती नहीं है क्या? ये क्यूँ काटेगी छोटी बच्ची थोड़े ये शास्त्री जी शादी लाइक हो गई है आरे बापे, इनका पागलपन बढ़ गया है गणपती शास्त्री जी पुजा की शादी के लिए कोई रिष्टे देख रहे हैं क्या? अब देर मत करो, तुम सब लोग मेंटल होस्पिटल में भरती हो जाओ मैंने ऐसा कुछ नहीं सोचा है अभी वो ट्रेंड भी नहीं आया है प्रकृति को जो मंजूर होगा वही होगा न उसके लिए हमें क्या देखना है सब आजाद हैं अहां सही है, मा और पिता नहीं है न बड़े बेवकुफ लोग हैं इनके साथ रहूँगा तुम मैं भी पागल हो जाऊँगा तो फिर मैं अब चलता हूँ ठीक शास्तिरी जी को बोलना, हमने उन्हें याद किया अरे खाना खाकर जाएए न तुम क्या खिलाओगी मुझे पता है सब्दी खिला कर भेज़ दोगी मैं पराडाज में दम बिर्यानी खाकर जाऊँगा रहने दीजिए आज मेरा उपवास है आज के दिन मैं खाना नहीं खाता ये लड़की कौन है, इसको कभी नहीं देखा हमारी काम वाली है नाम को माहिए बहुत अच्छे देख रही है अब मैं चलता हूँ जी नमसका हूँ हाँ थांक्यू इस ओके अरे चंदू तुझे थैंक्स बोल रही है लगता इंप्रेस हो रही है धेरे धेरे पास आ रही है मैंच का क्या हूँ जाचू आर गया है इसलिए देखा मत करो मुझे देखने से मना कर रहे हो हाँ है जल्दी तैयार हो जाओ दूलहन की तरह रेड़ी हो रही हूँ अरे चिन्ना अब तक रेड़ी नहीं हुए क्या रेड़ी हो रहा हूँ भया स्कूल के लिए देर हो रही है चलो लेकर जा रहा हूं बड़े पापा किसने किया यह तुम सबसे पूछ रहा हूं किसने किया यह बताओ किसने किया बोलो मैंने किया अंकर गलती से हाथ लग गया था गलती होई उस लोफी के बारे में पता तुम्हें उसकी क्या वैलू यह पता है शास्त्री जी के पास रहकर आई हो किसी और के घर में कैसे रहना पता नहीं है ये इस घर की महमान इसे इतना काम क्यों दिया जा रहा है पराई लड़की हो इसलिए तुम्हें ज्यादा नहीं बोल रहा हूं भाईया जी क्या हुआ ट्राफिट मुझाने नहीं मैंने तोड़ थी रुको बेटी राज्यम ने मुझे सब कुछ बता दिया सब को सच बोलने में मुझसे डर लग रहा था लेकिन तुमने क्यों जूट बोला मुझसे अंकल इस घर में सभी लोग आपकी बहुत इज़द करते हैं और उतना ही डरते भी हैं उस तूटी हुई ट्रोफी से कहीं जादा सेंसिटिव आप सभी लोगों का दिल है गुसे में आकर आप राज्यमान्टी को कुछ भी बोल देते और उनका कितना दिल दुखता और फिर उसके बाद आपको बहुत दुख होता ना मुझे पता है इसलिए मैंने कहा कि मैंने किया है जो गलती किये उसे मानने के लिए संसकार चाहिए और किसी दूसरे का इल्जाम अपने उपर ले ले उसके लिए बड़ा दिल चाहिए मैंने इन सब के सामने तुम्हें बहुत हर्ट किया बेटी इसलिए आइं सॉरी अंकल रिली सॉरी आप उससे सॉरी अंकल नहीं बेटी कई परिवारों में छोटी छोटी बातों के वज़े से लोग अलग हो जाते है तुम छोटी हो पर तुमारी सोच बहुत बड़ी है तूटी ही ट्रोफी को तुमने हमारी फैमिली के लिए बुरी याद नहीं बनने दिया तुम किसी पराय घर के नहीं हो बेटी May God bless you मैं तभी बोलने वाला था उस बेकार ट्रोफी के लिए इतना बड़ा जगडा क्यूं ओ क्या है कि मैं अपने उपर लेना चाहता था लेकिन आपको मेरे बारे में पता है न तुमें तो उपर से नीचे डाल देना चाहिए था आपकी इकलोती संतान चंदर शेखर के ऊपर आपको कितना भरोसा है और आपको उसे कितनी आशा है मैं जानता हूँ इसलिए पूरे राज जैसे सबसे अच्छी लड़की आपके बेटे के लिए खोचकर लाया हूँ देखकर हां कर दीजिए तो ये मैच फिक्स कर दे क्या बोलते हो बेटा अरे चंदू स्ट्रेट वर्क आउट नहीं हो रहा है एक बार रिवर्स ट्राइ करते है आपकी मर्जी बड़े पापा वेरी गुड फिर फोटोस देखते हैं आओ जल्दी दिखाओ देखा ना पूजा शादी की उम्र मेरी है मुझे चोड़के मेरे सामने जो बच्चा है उसके लिए रिष्टा डूड रहे है बच्चपन से यही हो रहा है सब के प्यार से दूर होकर ऐसे अकेले जी रहा हूँ हाथ भी होती है अकेले पनकी ना पूजा चली गई लेकिन पूजा कब गई तुमने शुरू किया न तब ही इस लड़की का नाम भवानी है इसका बाप मिनी अंबानी उसको भी नहीं पता उसके पास कितना पैसा है कलर वाइट है लेकिन कमाई ब्लैक है हाँ पढ़ाई में थोड़ा सा वीक है सुनो यह नाम अपर्णा युएस की पैदाईश नो निकनेम्स, नो ब्रदर्स, नो बैद हैबिट्स, फादर आई-पीस, मदर आई-एस, यू है नो च्वाइस, यू है तो से येस, यूर राइट, आखे बन करके नांटी बंक्स दे दो, शाबाह, हाँ, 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 इंपोर्टन काम में इसे सिगनल क्यों दे लियो, कैसे इंसान हो तुम, मैंने क्या किया, तुमने कहा था ना तुम एक लड़की से प्यार करते हो, बोला था तो फिर, उस लड़की का वेक ना करके तुम ये सब कर ले हो, अब उस लड़की को मैं कहा टूड़ूँगा, वो मिलेगी इसकी गारेंटी भी नहीं है, मिलने के बाद प्यार करेगी, यह भी गारेंटी नहीं, बस उसको देखा और भूल गया, ऐसी चलना है, जलो इतना समझाने के बाद भी समझने आता तुमको, कैसी इंसान होतो, अरे क्या डरा रही हो मुझे, मैं किसे से भी शादी करू तुमको उससे क्या, हम फ्रेंड्स है ना, इसलिए हेल्प करने की कोशिश कर रही थी, बाकि तुम्हारी मर्जी, तुम केसी अपलामा से शादी करो तो मुझे क्या, सौरी, उस लड़की का नाम अपलामा नहीं है, अपरना है, अपरना, आओ बेटा, तुम्हारी खुश खबरी के लिए वेट कर रहे थे, तो फिर तुमने बातरूम में क्या सोचा, नहीं बड़े पापा, अरे पर तुमने तो अभी अभी 90 मार्क्स दिये अजये ये, ऐसा लगना चाहिए कि उसके लिए कितना भी बड़ा रिस्क ले लूँ, उसके लिए घरवालों से भी जूट बोलना गलत नहीं लगना चाहिए, अरे चंदू, मैं एक लासिकल दांसर हो, तुम लोग क्या सोचते हो मेरे बारे में, गुसा आया तो गुंडा ब मार गया मेरा, ठीक है, मेरी बात सुनो, पूजा आपको ढूंडते वे नहीं आई है, मैंने ही उसको यहाँ भीज़ा, राबेश, यह तुम क्या बखवास कर रहे हो, वो क्या है नकीश, यह बॉटर टूटी जैसे मेरा, दुख, मैंने तुम का देखा था, तुमारी, घरवाले का है, वो गनपती जी के आश्रम गए हैं भाईया, वो लड़की का नाम, पूजा, पूजा का है, पूजा को भी अपने साथ लेकर गए है, पूजा, चंदू तुम्हें पसंद हैना, बोलो बेटी, अरे, लड़किया शर्मा थी, यह क्या बताएगी, देखो अरे, उत्रो, आओ, आओ, बेटी कुजा, इस पाने में स्नान करने से, हमें जो चाहिए उसकी प्राप्ती होती है, ठीक, आँ, आप सब स्नान करके आईए, मैं शास्त्री जी के पास जाके, अभिशेक की तैयारी करता हूँ, सुनो, तुम ध्यान रखना, चलो बेटी, चलो स्वस्तिना इंद्रोर धश्रवा स्वस्तिना पूशा विश्वा नमस्ते शास्त्री जी अ, रखु, बेटो, सब कुछ ठीक है ना? सब ठीक ही है, शास्त्री जी, आप से एक ज़रूरी बात करने के लिए आया हूँ क्या है, बोलो मेरी भेजी हुई लड़की, मैंने तो किसी को नहीं भेजा था कहीं न कहीं गलत फैमी हुई है, रखो तुम्हे यहां कौन लेकर आया? आपको मैं चाहिए ना, तो चलिए बह्या, कौन है यह लोग? मलना, आपके दर्शन करते ही, मेरी खाहिश पूरी हो गई मार्ण डेकर बचलिए उसका वीजा और पासपोर्ट आने तक मैंने ही उसको कन्विंस करके जूट बुलकर यहां रहने दिया था बेटा, तुम उस लड़की को पसंद करते हो ना देखें मुझे तो इस वक्त बहुत डर लग रहा है पता नहीं बेचारे पुजा किस हाल में होगी पुजा पुजा अगर यह लड़की फैर से बाहर गई तक चाहर से माटालूगा प्लीज मामा जी यह जितना पैसा चाहिए था तुम लोगों को दे दिया जितने गाड़िया चाहिए थिए तुने गाड़िया भेज़ दिया इतना ही तो काथा जैकर उसको लेकर आओ अब आकर बोल रहो कि पैड़ी नैड़ को वह मिल गई है तुम बेवकुफ कहीं के हम बहुत कोशिश किए भाईया लेकिन कहीं नहीं मिली अब कहा करें कि अधिए नहीं मिले जवाब दे इसे मारने से क्या मिलेगा पता है यह हमारा गुलाम है हमें किसी भी हाद में राइए और सब कुछ अच्छी तरह से गुजारिश है प्रभू आपकी बहु आपको मिल गई अगर आप आगयां दे तो मैं यहां से चला जाओंगा अच्छी ब कोबर भी उठाया मैंने मैं पूरे विश्वास के साथ बोल रहा हूं सर पूजा को ले जाने वाला धनिया बहुत ही चलाक आदमी है सर वो दुबारा कभी भी आ सकता है लेकिन आप लोग उसे पहचान नहीं पाएंगे उसे पहचानने वाला तो जा रहा है रुक जाओ क्या होगी क्यों नहीं होगी बाबुजी दोश है रे जब तको दोश जाएगा नहीं तब तक तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो दोश का निवारन करना बढ़ेगा सब लोग तैयारी में लग जाओ एक एक और थाला था था घर जाओ किस दोश्टर कुछ जाओ किस दोश्टर था था तक जाओ एम आस रहारो भी पाठाब। और खक्यो कि डिवार था जाओ झाओ एक पाठाब। जुँ लख जुँम पूम साना च nine जुट कर की निख जुट खी तूлох, जुट कर के छि जुट..! इुट जूए मैं लॉटए scenario तुम्हारे लिए नहीं आया हूँ उस दिन वो लड़की की बारे में बताया था न मैंने वो लड़की मिल गई है तो उसकी फोटो तुम्हें दिखाने के लिए हूँ मैं तुम्हें पसंद करती हूँ उसकी एक वजय तुम्हारी फैमिली भी है तुम्हारे जैसी मेरी भी एक फैमिली है मेरी मा अपने भायों से बहुत प्यार करती थी इसलिए मेरे पापा ने अपने बहनों की शादी मेरे मामाओं से कर दी और वो सब खुशी-खुशी एक साथ प्यार से रहते थे फिर उसके बाद पापा बिजनिस की वज़े से अमेरिका सेटल हो गए मेरे माँ पापा दुनिया में चाहे कहीं भी रहे पर असल में उनकी पूरी दुनिया तो ये गाओं ये फैमिली है मेरे पापा चाहे कितने भी बिजी हो पर हर साल यहां आते थे जब हम सब साथ होते थे तब एक त्योहार की तरह लगता था मेरी मामी तो मुझे अपने बच्चों से भी ज़्यादा प्यार करती थी मेरा बहुत ख्याल रखती थी मेरे मामा मामी मेरा बर्दे वहाँ पर ही सेलिबरेट करते थे और मम्मी पापा इससे बहुत खुश होते थे अचानक से मामाओं के बीच प्रॉपर्टी को लेकर मिसंडेस्टैंडिंग्स हो गई और वो एक दूसरे के दुश्मन बन गए मम्मी पापा उन्हें मिलाना चाहते थे इसलिए वो मेरी शादी उसी फैमली में कराना चाहते थे ताकि सब फिर से ठीक हो जाए पर ऐसा होने से पहले ही वो एक अक्सिडन में गुजर गए और मैं अमेरिका में अकेले नहीं रह पाई इसलिए अपनी फैमली के साथ रहने के लिए मैं यहाँ चली आई मालिक सबी आ रहे हैं लेकिन आपके बेटी नहीं आ रहे हैं तुम्हें पता नहीं वो मेरी बेटी नहीं है वो मेरे घर की होने वाली बहु है वालिक यह बहुत बोल रहा है, भौक रहे है, भौक ने दो, है, आगे पूजा, पूजा, ओ हाई, कैसे हो आप? अच्छा हो, चलो, यहां कहां, चलो, बताऊँगा, पापा, पूजा मेरे पास ही है, आप लोग आ जाओ, ठीक है, चलो, पापा, ये लोग तो भाग रहे हैं, भागेंगे ही ना, हमको देखकर उनको ये आया होगा, रुख जाओ, घर जा के आराम करो, मैंने पहले ही कहा था, ये बॉखेंगे, मुझे कोई जाओप लग रहा है, जाओ, बेवकूफ कहीं के, कैसी पुझा बिटी, मामी जी, मैं ठीक हूँ, पेट्डी नाइडू जी, अगरे घर में कदम रखने के लिए, ये कोई ताज महल है क्या, मेरी बहू को धोके से यहान आये हो, मैं उसे वापस ले जाओगा, बेजो उसे, बखवास बन करो, दुबारा अगर ऐसी बात की, तो तुम्हारा सिर्थ हर से अलग होगा, हम भी कोई चूर्या पहन कर नहीं अगर किसी ने एक कदम भी आगे पलाया, तो हम उसे काट डालेंगे, आओ ले, मेरी बात सुनिये, शान्त हो जाईए आप लोग, आप दोनों जगड़ा करेंगे, तो आपके इजज़त जाएगी, जैसे आपके पिता जी 15-15 दिन आपके घर पर रहते हैं ना, वैसे ही ये लड़की भी रहा करेगी, जा बोलते हैं? तुमने अभी जैसा कहा, वैसा ही करो, आप क्या बोलते हैं? मेरी बात ध्यान से सुन लो, 15 दिन के बाद मेरी बहु मेरी घर में होनी चाहिए, चलो रहे! चलिया, ठीक है, मेरी बात वो मान गए, मुझे बहुत खोशी हो रही है तुम्हारी बात पे ही मैं शान्त हो गया, कांसलर 15 दिनों के अंदर ही इस लड़की की अपने बेटे से शादी करवा के, इसे अपनी बहु बना के रहूंगा इस तरह मामा जी ने मेरी शादी जबर्दस्ती फिक्स कर दी थी, और तब ही आप लोग आकर मुझे मेरी शादी से उठा कर ले गए पूजा! क्या करें? समझ गई ना, जो कहा है वो करो लेकिन चंदू मैं हूँ ना क्या हुआ? मामा जी, मैं छोटे मामा जी से भाग कर आ रही हूँ चलो, आजाओ! उनके बारे में इंक्वाइरी करने के बाद हमें ये पता चला कि उनके दोनों फैमिली के लिए एक ही ओडिटर हैं उनके बैंक के लिए, उनके कॉंट्रेक्ट के लिए, उनके गाउं से बलारी आता है एक चाय उसे भी देता है उनका नाम है मिस्टर मूर्ती मूर्ती इतने पैसे लेकर जाना कोई बड़ी बात नहीं 25 लागी तो है फोन रखो बिकार में कॉल किया गुरुजी एक डिड़ी फॉर्म देना थैंक यू सर मुस्ट वलकम आपकी शट पर स्याही लगी है स्याही मेरा सूटकेस कहां गया मेरा सूटकेस यही था अरे सूटकेस कहां चला गया मेरा सूटकेस मेरा सूटकेस खो गया सर यहां तो नहीं है मेरा सूटकेस कौन ले गया, मेरा सूटकेस कहां गया? किसीने मेरा सूटकेस देखा क्या? मेरे पैसे थे उसमें, पुरे पच्छीस लाग रुपे थे, सेट जी को पता चला थे जो.. आथ क्या बाई, अब यहाँं चिला कि क्या फाइदा, बाहर जागे ढूनो न.. क्यों क्या 25 लाख रुपए चोरी हो गये 25 लाख जी को पता चला तो मैं तो गया लगता है वही है जा कर देखो मेरे लिए पूशे तो कहना मैं नहीं हूँ जाओ जाओ क्रिष्ण मूर्ती जी का घर यही है मज़े पता नहीं वह घर पर नहीं है उनका सूटकेस मिला यही है उनका सूटकेस पर उनका नाम और घर का एड्रेस लिखाया तो इसलिए तुम चाहो भी आहां से यहीं सूटकेस है चलो अंदर आरे ज़ो सब कुछ ठीक तो है न सब कुछ ठीक है मेरे भाई ये तुम्हें कहां मिला बैंक के बाहर चाय पी रहा था तो एक आदमी सूटकेस लेकर भाग रहा था उस पर डाउट हो तो पकड़ लिया इस पर आपका नाम और एडर्स था तो मेले के आगे उसने तो मेरे पैसे चोरी की लेकिन तुमने मेरा दिल चुरा लिया नाम क्या है तुम्हारा चंदरशेखर राव सर लोग मुझे चंदू बुलाते हैं ये लो ये दस रुपए रखो इतने पैसे नहीं चाहिए मुझे थोड़ा खाना है तो खिला दो मुझे अरे इतना ही सुको हां रात का खाना जो फ् इमांदारी और सच के साथ सीय में इंटर किया था मैंने हां क्या फिर यहां क्यों आई हो बिटा यहां मूर्ती बोल कर बड़ा अटीटर है हम युद के लिए इंस्पिरेशन है तो उने कन्वेंस करके असिस्टन का जॉब करने आया हूं तुम बहुत लगी हो यंग मैन वो सोड़ा यही रख दो तुम जाओ यंग मैन हमको इंटेंशन कुछ नहीं है रे हमारी कंपनी में दो ही क्लाइंट्स हैं एक पेटी नाइडू दूसरा चिटी नाइडू दोनों फिंगर प्रिंट हैं मतलब दोनों अनपड है रे अच्छा बताओ साल में इंकम टेक्स कितनी बोगी है क्या वो तो दीख रहा है जर कल से तुमारी लाइफ का नया स्टार्ट हो रहा है तहीं खाओ सरुको पहले से टक्राओ चीर्स जीयो मज़ानी लाइफ पीने का खाने का और मजालेने का मज़ानी लाइफ अच्छी मेरे को जीरो देते वक्त तुमको बीवी और बच्चे की याद नहीं है क्या उसके पेट पे मारो अपने गलत लिखा था तो मैं क्या करता है मैंने गलत लिखा क्या हमारे राश्चपति कोन है परतिभा पाटिंजी है फिर लास्ट टाइम अब्दुल कराम बताया था ना अभी चेंज हो गया है वो बदल गए तो मेरी गलती है क्या उसके लिवर पर मरो और मारो उसको मुझे जीरो देता है क्या हुआ है मेरे शेर मास्टर जीच को ऐसे क्यों मार रहे हो ऐसा क्या किया है उसने दादा जी मेरे को जीरो मांग देखके हमारे वंच की इजद बरबाद किये हैं मारो उसके तकली पर बेटा जहां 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 बोल रहा है वहां वहां मारो तो कमीने इंसान हो या मिला दूगी मर जाओगे फिर कमीने चिट्टी नाइडू अच्छा यह पक्का मिला देगी ए सुनू उस मास्टर को छोड़ दो ए मास्टर भागए ऐसे जा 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 लेकर साथ बेटी तुम्हारा भगवान भदा करें बेटी देवकू स्कूल का टाइम हो रहा है जल अरे कर आओ बेटी बस जहर मट डाला तुम यह क्या है मैसेज आया है सर सेलफोन तुम्हारा है इंस्ट्रॉल्मेंट में खरीदा है सर जैसे भी खरीदा हो इसे यहां यूज मत करो जलो अंदर रखो जलो मैं मिस्टेक लिकर आया सर यह सब छोड़ो कॉंट्रेक्ट का क्या मुर्ती बाहर वालों को धंदे मिलेकर मत आना कितनी बाहर बोला है तुमको दिमाग खराब हो गया क्या अरे नहीं नहीं यह बाहर का आदमी नहीं है यह मेरा भांजा है चाहिए तो देख लो दोनों एक जैसे दिखते हैं बचपन से एक जैसे हैं बड़े होकर मैं भी आप कि मेरी गयराजरी में यह काम संब्हाल है आपको पसंद नहीं आएं तुम वापस भीज देता हो मुर्थी तुम ऐसे नाराज क्यों हो जाते हो आना क्याकर कर देखो लृषि नहीं छोड़ो, एह मूर्ती, जुको, आज रहने तो छोटे भाई, मूर्ती स्कूल का टाइम हो रहा है, जुको, भान जी के सामें, जुके का नहीं क्यो, एप, कैसा लगा मूर्ती, दुन को मज़ाया, बहुत मज़ाया, क्यारे मूर्थी तुपारे सर पर मारने के बाद मेरे शेर को जो खुशी मिलती है वो करोलों रुपे से मिलती है क्या नालायक इसी लिए ही तो मेरा ये शेर कहरा तक गधे को पालना है तो मैंने कहा अरे अपना मूर्थी है ना ए चिटी नाइडू, तो मीना कहीं का, ये टिफिन लेकर जा, दस लोगों का खाना खाता है, पताने किस की तरह बनना चाता है, ये भी कैसी जिंदगी है मेरी, रोज रोज मुझे दुखी करने से अच्छा है, कि एक बार में जाकर मर जाओ ना, चिटी नाइडू, बेटा शे हैं, आप पर्मीशन देंगे तो, शेर, क्या हुआ, वह बाल नहीं है, हमारे वंश का गौरव है ये, चाहो तो जो हस रहा है उसका गला काट दो, लेकिन ये बाल कभी मत काटना, बाल मत काटना मेरी शेर, ये मेरी आग्या है, ऐसा कहा दादा जी, ठीक है दादा जी, मुझ अब ये बुट्धा भी आ गया, दादा जी को फेना, ऐसे करने वाले पर यकीन नहीं करना है, इसको नमस्कार नहीं, इसका पिंड़ दान करना है, भया जी, इंकम टेक्स पे करने का टाइम हो गया है, कितना, बहुत सारी फाइल्स देखने के बाद 15 राख हुआ है, जो पै क्या बात है न, अगपा, ऐसे क्यों तोड रहे हो, पापा, मैंने अभी वही आवाज सुनी, मुझे पीछे से जिसने मारा था, वो यहीं कहीं है, मतलब हमारी लोगों में से ही कोई पैड़ी नाइडू के लिए काम कर रहा है, किसी को बोलना मत, वो सतर खो जाएगा, हम उससे छोड़ेंगे नहीं, बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, उसका कला काट कर मार देंगे, अंदर बहुत ही अच्छे से मैनेज किया सर, बेवकूफ इनके हिसाब से कभी भी जूट बोल सकता हूँ, तुम्हें बस फॉलो करते जाना है, आई बात समझ में, समझ गया, क्या समझे, वही आपको फॉलो करना है, हाई संतोष, कैसे हो, कैसा हूँ, मज़े कर रहा हूँ तुम्हारी वज़े से, तुम्हें लिफ्ट देकर मैंने बड़ी गल्ती कर दिये, आज हैदराबाद में वीकेंड मना रहा होता, तुम्हें मेरे दिमाग में काईडी आया है, उसे फॉलो करो तो तुम्हें फ्रीडम मिलेगी, क्यों संतोष, क्या हूँआ, नहीं सर, वो गुबर उठाते उठाते थोड़ा टाइम लग गया, परसेंट, ये वही लड़का है सर, ये हमारी काउं का नहीं थे, सच में ही है क्या, नहीं तो तुम्हें जंदा नहीं छोड़ूँगा, अरे मा की कसम खाके गह रहा हूँ, ये लड़का वही है, दूसरा नहीं हो सकता, सर, क्यों चिल्ला आया है, आपसे मिलने कोई आया है, ये लड़का जहां भी और ढूंट कर ला, अभी तूजा, चला जाओंगा सर, सर, आपसे मैं एक बात दुबारा कहना चाओंगा, धनिया बहुत ही डेंजरस आदमी है, वो ये शादी नहीं होने देगा, सर मैं आपका भला चाहता हूँ, इसलिए मैं आपको ये बता रहा तुझे जब उस लड़के के बारे में इतना पता है, तो तुझे उसकी शादी होने तक यहीं रुखना होगा, आपने कहा जाओ, मैं कह रहा हूँ न तुससे, एक बार कहते हैं, चले जाओ, दुबारे कहते हैं, इसलिए खुद के पैरपेक कुलाड़ी मारना बोलते हैं, स इसका मुँ हमेशा के लिए बंद कर दिया, यह लड़का कौन है, मेरी बेहन का लड़का है, चंदू, नमस्कार सर, अकाउंट्स में एक्सपर्ट है, अमेरिका में शिकागो सुबाराओ नाम का एक बड़ा बिजनसमेन है, उसका अकाउंट देखता है, दरसल चिट्टी न इसलिए तो मैं इसे यहाँ आपके पास लाया हूँ भाया, क्यो रहे सर, तेरे मामा की बात सही है, आप ही तो देखोगे ना सर, अकाउंट्स कम्पलीट कर दिये हैं, आप चेक कर लीजिए, टेक्स भरना पड़ेगा, यह सम मुझे कैसे पता, हिसाब किताब तुम्हीं दे 13 रूपीज, 13 रूपए मामा जी, क्या कह रही हो, सिर्फ 13 रूपए, आज की 13 रूपए मतलब कल के 13 लाख रूपए होंगे मामा जी, सही कह रही है, इस बार जब तक पूजा अकाउंट्स चेक नहीं कर ले थी, टेक्स पे नहीं होगा, ओके भाया जी, यह कौन है, ने कहा वही संज़ रहा था, जाना, देख रहे हो, दामाज जी, पड़ी लिखी बहु कितनी फायदमन दोती है, अभी-कभी वह घाटा भी देती है, क्यों, अकाउंट्स देखना चाती हो, अकाउंट्स देखता हूं क्या, वोने चंदू, मैं जब मामा जी से बात कर रही दोचती तो हाट डाल रहा था, पहले उसका अकाउंट सेटल करो, इसका अकांट ऐड करो तो मेरे अकाउंट के बारे में कुछ करोऊ ना, चंदू, क्या यह ₹ES, प्लीज प्लीज ₹श Chevino Neath, अरे रे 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 अनर्थ हो गया चंदु थोटी ना सब मेरी गलती है क्यों बाई मूर्ती तुम्हारी गलती पकड़ी जाएगी डर रहे हो क्या मेरी बान जी कोई मामूली लड़की नहीं है मुझे भी आभी पता चला आजाओ अब क्या हो गया मूर्ती वो कुछ याद आया भांजे को बताना था वो लोग देख लेंगे चलो आओ अभी नहीं बताया तो भूल जाओंगा बता कर आता हूँ भांजी जो प्रॉब्लम होगी मैं बता दूँगा चलो आओ मर गए मर गए पूजा बेटी पूजा मेरे लिए बच्चों से भी बढ़कर है बेटा वो जहां भी रहे खुश रहे यही चाहती हूँ मैं मेरी बात मानो तुम दोनो यहां से चले जाओ आउटी आप पूजा को जितना प्यार करती है पूजा भी आपको उतना ही प्यार करती है मेरी वज़े से आप लोग दूर हो जाओ यह मुझे पसंद नहीं है उसकी माँ और पापा के हिसाब से आपके सामने ही हमरी शादी होगी लेकिन यह ना समझ लोग है बिटा यह लोग नहीं समझेंगे आप उनको समझाने जैसा समझाएंगे ना मुझ पर छोड़ दीजिए अंदर बहुत अच्छे से मैनेज किया आपने क्या मैनेज किया रे अकाउंट्स देख रहा था कि बैलेंस शीट बना रहा था मैने क्या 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 थपड मारूंगा अगर एक भी शब निकाला तो दोनों एक दूसरी के ऊपर ऐसे गिरे हुए थे लड़की पहले मेरे उपर गिरी से बड़े-बड़े लोगों के घर में यह सब नॉर्मल है लड़की तुछ पर गिरे या तू लड़की पर मार हमें ही पड़ेगी समझा कर ले आराम से बाइबाई कर ले चल यहां से अब चुप चाप स्कूटर चला और आगे देख पीशे मत देखना अरे तेरी स्टैन पर से तूतार आगे कैसे जाएगी क्या कोई देख दावा फिर क्या करें से माचलते हैं क्या मतलों सब और सिनेमा ओल में इ helt कर रहे हो यह क्या तुमने तो हूल में बोला था अ बोख लग रही है कुछ खाने कि लिए गाऊ बॉस कोकाओ देना से दो चिल्ले सर रह ले न का अग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग्ग् कौन हो तुम? क्रेश क्रेश हो, तो तुम यहां क्या कर रहे हो? तुम्हें सिनेमा दिखाने के लिए क्या का? हातों में खोजली हो रही है ना, जो लड़कियों को छूरे हो वही कम करने आया हूं मैं तू क्या गम करेगा रहे मारूगा तो दाँ तोड़ जाएगे त्राइ त्राइ क्या? त्राइ करेश कैसे मार सकता है जी वह तो सिनेमा में है ना सारे सीन में होता है क्या पता इंतरवल में आके मारा उसमें मुझे जो मार खाया वह जूट क्यों बोलेगा अरे वो थो ठीक है पंडित से चौदा तारीक को शादी रखी है इन हाथों से यह मंगल सूत्र कैसे बांदेगा मामा जी मां कल रात सपने में आई थी और बोल रही थी कि इनसे ही शादी करो जल्दी से वह मुहूरत निकालिये ना प्लीज हाँ ठीक है ठीक है ठीक है धामाजी पंडी से कह दो उसने जो मु क्यों रहे मूर्ती तु एकाउंट्स की बात सुनते ही बहुत डर रहा है आखिर बात क्या है कुछ बातें बता नहीं सकते ऐसा बोलकर चुब भी नहीं रह सकते नाइडी जी निरसिमा गोहुष आगया है क्या बाते से रस्पताल में आयो टेस्ट करवानी है क्या तुम्हें क्या लेना दिरा चुप रहा हो अरे वो नहीं ममा आपके भी तो टेस्ट करवाने हैं ना सिस्टर डॉक्टर सुब्रमानिम कौनिक ली बोलो देखिए आपको नीदा इतना खुछ में मुझें क्यों गुस्टे से देखेगा अपनों बाहर जाईए आप लोग यहां रहेंगे तो पेशेट फिट से कुमा में चला जयाएगा वापस को मामें चला जागा चलिए चलिए मामें चलिए चलिए आप भी बार जी प्लीज नर्सिमा तू परेशान मत हो डॉक्टर इसे जल से जल ठीक करो हम लोग यहां मिले हैं यह बात घर में ना पता चले उसने कहा है तो कुछ कारण तो जरूर होगा कितने दिन हो गया तुझे देखे हुए यह दीदी, कैसी हो तूं, मैं ठीक हूँ, एक ही जगा रहकर भी कितने दिनों तक मिल नहीं पाते हैं, आज तुम्हारी वज़ा से मिल पाए बेटा, आप भी जाके दर्शन कर लीजे छोटे मालिक, इतना दूर कौन जाए गरे, तो फिर घर में रहते हैं, यहां का आया है, आदी बाहर जाएगी तो अपनी दीदी से मिलेगी, ऐसा मेरे दादा को डाउट है, इसलिए मुझे भेजता है, तुम्हारी परिवार के जगड़े के बारे में, तूझे क्या पता है, ज्यादा बात करेगा तो प्रसाद में पॉजन मिला के दे दूगी, बेवकूप अना सासुमा, बिल्कुल अपने दादा जी पर गया है, कब सुधरेगा पता नहीं, चिट्टी, रात को मैंने स्पाइडर मैन मुवी देखी, बहुत अच्छी थी, स्पाइडर मैन सच में ग्रेट है, अरखी, क्या स्पाइडर मैन ग्रेट है रे, वो सब ग्राफिक्स है र और है वो, चिट्टी मैन, तो में, पूछने की बात है, स्पाइडर मैन ने कभी चोकलेट खरिद कर दिया, नहीं, मैंने खरिद कर दिया ना, मेरी तारिफ करनी चाहिए तो उसके कर रहे हो, अगर आज से तुम लोगों को तारिफ करनी तो सिर्फ मेरी करो, नहीं तो मेरे साथ भी होगा, अंडेस्टेंड, कुछ भी बोलता है, अच्छा दिया ना, अच्छा दिया भाई, वैसे छाता मेरे लिए, एक बात बताऊं क्या, मास्टर मुझे देखता है न, तो तुरंत उसकी, पक्रो उस तो, अरे, इतने स्पीड में मत बावो, एह, एह, रुक, अबे, रुक, तहां भाग रहे है, अगर मिल गया तो चट्नी मिला दूना, अरे, कितना तेज है, रुको, अ, है, एह, ये कौन सी जगा है, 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 ये जगा तो बहुत दरावनी है, निकलता हूँ, है, मामा, कौन है रे तू, अरे, बाप्रे, स्पाइडर मैन, स्पाइडर मैन, मेरे गाओं में क्यों आया, बाप्रे कैसे खूद रहा है, तुम ग्रेट हो या मैं ग्रेट हूँ, ये डिसाइड करने, अरे, हट, तुम क्या डिसाइड करोगे, स्पाइडर मैन, सूपर मैन, बैट मैन, कोई भी हो मेरे गाओं आया तो चिट्टी नाइडू के सामने सर जुकाना ही होगा कौन सर चुकाएगा ये डिसाइड कर लेते हैं क्यों बैच चिट्टी नाइडू अब बोल कौन सर चुकाएगा बोल मुझह ही जुकना है लेकिन मेरे वश्च मैं अगर दुबारा तुने वश्च का नाम लिया तो चुका के मारूंगा बंड़ों को इज़त देगा ना लेकिन हम ही सब से ज़्चे ज़्म बड़े हैं यह बार बाल कटके छोड़ रहा हूं फिर से ऐसा काम करेगा ना तो किच जब रहा है तुम्हारा भांजा बहुत हुश यार है बिछले महिने से इस महिने टैक्स एक हजार कम कर दिया क्यों रहे अगर अच्छी तरह से सीखो गे तो बहुत टैक्स बचा लें ओ अधागी क्या शिख जबर कपडा क्यों बार क्यों गया है चाने का जो नहाने का पानी रख़ूम बेटा नहीं दादी जी मेरा पानी में खोदी रख लूँगा मैं खोदी ना हूंगा जिसका काम उसे करना चाहिए कितना समझदार होगया मेरा बच्चा मैंनी कुछ नहीं क मैं पूजा बात कर रहे हूं. बोलो बेटी. बड़ी मामा ने फिर से मेरी शादी फिक्स किया. मुझे यह शादी बिलकुल पसंद नहीं है. महारात में सपने में आके बोल रही थी कि छोटे मामा जी ही अच्छा सोचने वाले हैं. ऐसा क्या? मैं यह शादी बिलकुल भी नहीं करना चाहती मामा जी. मुझे यहां से लेकर जाओ. ठीक है. शाम तक तुम हमारे पास होगी. मैं देखनूंगा. वेट करती हूँ. नगपपा! मेरी बात ध्यान से सुन. पूजा ने मुझे फोन किया था. वो कही रही थी कि उसने अपने मामा जी को शादी के लिए मना कर दिया है. अब भी हम उसे वहां से लेकर नहीं आये तो बेवकूफ बन जाएंगे. कडपा से, चितूर से, मेलोर से, विजय नगर से, हर जगए से सब को बनाओ. आज से वो पैड़ी, उसका बेटा, उसका पूरा वंश बर्बाद हो जाएगा. हाँ, बर्बाद हो जाएगा. सर, जाओ, हटो, हटो, जाओ, पानी लेकर आओ. वो मेरा क्या कर लेंगे? वो तो कुछ नहीं करेंगे, लेकिन आप जो कर रहे हो, वो बहुत गलत है. क्या ने, क्या गलत किया है मैंने? मुर्थी, इसका मैं सर काता लूँगा. भाई, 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 अरे सर, ने, भाई को टेंशन मतने, तु जाए यहाँए. गलत बतने, सर काटेंगे, तो ठीक है लेगी ने, इनकी भाई की लिए बूल रहा हूँ ना? तू कौन होता है उनके बारे में सोचने बाला चल जाए यहाँ? ए, मुर्थी, रुक जाओ. टैक्स भी भरना नहीं है, अरे, इसको बताओ ना, बुर्थी. यह नया, नया है, नया है, इसको नहीं है. हाँ, मुझे सब पता है, आपको सिखाने की ज़रूद नहीं है. सर, आप सौ करोड रुपे के लिए आपके भाई से चखड़ा कर ले हो, वही 200 करोड का रिष्टा देखर आपके बेटे की शादी करवाएंगे तो, तो पेड़ी नाइडू से आप जीती जाएंगे. पूरती, यह पागल हो क्या है क्या, लेकिन 200 करोड, 200 करोड रुपए देने वाला यहां काउन है, बोनो. है ना, सर. सर, अमेरिका में आपके जीजाई नहीं है, जो करोडो कमाते हैं, बहुत से लोग हैं. मामा जी, शिकागो सुबराओ के बारे में बताओ. शिकागो सुबराओ? अरे वही मामा जी, आपने बताय था ना? ओ, याद आया. उसके पास कितना होगा बताओ? ज्यादा नहीं, पात सो करोड होगा ना? बिलकुल होगा. उनकी बेटी के बारे में बताओ. कौनसी बेटी? अरे वही मामा जी, शादी के लाएगा उनकी बेटी है ना? होगी तो चुप रहेंगे क्या, शादी के लिए रिष्टा देखेंगे? हाँ, हाँ, तो फिर गया? तो इनसे क्या पूछ रहे हो, मामा जी? इनकी बेटी के लिए गाउं का रिष्टा देखने की सोच रहे हो ना? उसी काम के लिए अगले हटे इंडिया है और वही काम पूरी तरह से आपको सौंप दिया है सौंप है? ग्या रहे मुर्ती पूरा तुम्हारे उपर ही रखा है है हो सब ठीक है तुम क्या करोंगे मुझे नहीं पता एपने मामा को लिखाओ और पूरा समझा कर आदू अगर यह रिष्टा नहीं तो तुम्हारी मामा का सरकलम कर दूगा पांसो करोन का सवाल है कि तेरी तो मुसीबत में है ये सोच कर मैंने तुझे खाना to lay अब तु मुझे भसाना चाहता है तुछ गैड आउट मैंने क्या किया सब उन्हें छिकागो सुबा राओ के पार में ये से बताया अब उन्हें सच में लाओ बोला तो कहा से लाओंगा सुनिया नाम कोई चिकागो सुबाराओ जी है सुबा से दस बार फोन कर चुके हैं वो अपनी बेटी की शादी के लिए यहां आ रहे आपको पता है ना उन्होंने कहा है कि आरन भी गेस्ट्राओ्स बुक करके रख लीजेगा भूलिय इसे सबकॉंशियस मेमरी पावर बोलते हैं सर फिलाल तो मैं कन्फ्यूजिन में हूँ साफ साफ बताओ ना उच नहीं सर हमारे जो करीबी लोग होते हैं वो बहुत दिन बीच जाने के बाद भूल जाते हैं लेकिन हमारे दिमाग के अंदर उनकी यादें हमेशा के लिए फ मैं चलता हूं सर अरे रुक मुझे इस जमेले में छोड़ कर जा रहा है सब मेमरी में और क्या-क्या है मिलकर याद करते हैं चंदू मैंने क्रियेट किया हुआ क्यारेक्टर मुझे फोन करके गेस्ट आउस बुक करने के लिए बोल रहा है सबकॉंशियस मेमरी पावर है सर मूर्थी और कितनी देड़ लगेगी वो लोग आएंगे या नहीं मुझे ही नहीं पता तो मैं क्या बता हूं बस दो मिनिट में आ रहे आप अंदर बैठिए हाँ कि कि अहीं है सकतरा एंदर टॉरो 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 सुप रहाँ हेलो मूर्ती जी हाव यू मैल हेई ऐसे क्या देख रहे हो सुबबर आओ आपका शिकागो सुबबर आओ क्या हुआ मूर्ती जी को क्या हुआ आप सच में आएंगे एक्सपर्ट नहीं किया होगा इसलिए शॉक हो गया है अओ मूर्ती जी आपकी वाइफ सुकमारी कैसी है अरे ऐसे क्या देख रहे हैं मैं लक्षमी मेरे हाथ की कॉफ़ी आपको बहुत पसंद है ना भूल गये गया एज हो गए ना इनकी कम लट्स गो इंसाइड एंट टॉप फणी फेलो कम ओन उठो उठो मैं आपके साथ शादी क्यूं गरूँगा अब तो मेरे पीछे ही पड़ गया है एकौन है मूर्ती बेवकूफ जैसा लग रहा है ये बेवकूफ नहीं है सर इकप ये है ऐसे चुप-चप खड़े क्यो हो हमारे बारे में बताओ ना अब ये बोलने की पोजिशन में नहीं है उससे अचा में बताता हूँ अच्छा सर ये चिटी नाडू जी है इस गाहों के बहुत बड़े आदमें आपके साथ बात करने आए है नाइस मीटिंग यो जस्ट गिव में फाइव मिनिट्स ओके मूर्ती जी इन सबको बैठने के लिए कहिए मूर्ती जी ऐसे क्या देख रहे है बहुत दिन हो गए इसलिए अब हम यहीं रहेंगे हमेशा क्रूस पार्टें करेंगे हम क्या रे तुम चुप चाब मुझ बंद करके खड़े ही रहे और वो चले भी काई हमारे बारे में बताये क्यों नहीं बहुत दिनों बात मिलने के बाद खुशी हो रही न तो बोल नहीं पारें बेचारे लेकिन बुछ दर में ठीक हो जाएंगे आपके जैसे ही हम भी इस काव में बहुत अमीर हैं मतलब जितना दिखने में उतना ही क्या अरे पैसों में क्या है एक करोड तक ही मुझे अच्छी तरह से याद है उसके बाद कितने करोड कमाये मुझे बिलकुल याद नहीं आपकी बेटी के लिए शादी का रिष्टा देख रहे हैं ना मुर्ती ने बताया बजये देखे मैं पैसों से ज्यादा संसकार की रिस्पेक्ट करता हूं मैं भी ऐसा ही करता हो यह मेरा बेटा है नागपा इसने आठमी तक पढ़ाई की है इसके लिए ही मैं आपकी बेटी का हाथ मांगना चाहता हूं अच्छा है ना मूर्ती जी आप पर विश्वास करके हमने हमारी बेटी के रिष्टे के लिए आपको कहा था लेकिन आपने कैसा रिष्टा ढूंड लिया यह आप बिल्कुल चुप रही है और थोड़ी देर यहां रुगे तो मैं पता नहीं क् मेरे बात तो सुर्या भाई रुखी आप जाना रोक ना चिंटी नाइड़ू सर मैं बात कर लूगा आप चलिया अरे आप कर चाह रहे हैं मामा उनके साथ चलिया मैं अभी आता हूं शी कागो सुपर रहा हूं सुपर बड़े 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 कमाल कर तिया और नहीं तो क्या तू टाइम्स गोल्ड मेडलिन मोनो एक्टिंग वो ड्रामा बैचना वो थोड़ा और हो गया था लेकिन ठीक ही आपने इतना सारा ड्रामा हम किसली कर रहे हैं बड़ी मा आपको पूजा पसंदे ना उसे के लिए तो इतनी दूरा है तो फिर क्या उसे लेकर चलते हैं तुम डरो मत मैं तो पैदाईशी एक्टर हूं लेकिन ये पेट से ही आटिंग सीख कर आया वो अन आर्टिस्ट है अरे बेटा ये कैरेक्टर मुझे बहुत अच्छा लगा नेक्स सी सुरी बड़े पापा नेक्स सीन तो मेरा अपनी बेटी के अपके बेटे के साथ शादी करवाने के लिए कुछ कंडिशन्स रखी हैं सर वो मुझे और मेरे मामा को सही नहीं लगी इसलिए ना बोल दिया क्यों मामा जी ना बोलने वाले तुम कॉन होते हूं मूर्ती उनकी क क्या है यह हमें पता होना चाहिए कंडिशन्स मतलब वो थोती निकाल कर हमें पहल लेंगे चाहिए ठीक है पहन लेंगे क्या हो गया सिर्फ इतना ही और दो कंडिशन से दो और कंडिशन वो क्या है वो लोग थोड़ा सा फैमिली टाइप है एडू जी तो हम लोग क्या बाजारू आदमी है ऐसी बात नहीं है शादी के रिष्टे के लिए और बिना औरतों के साथ आए हो इसलि कारूं को पताओ तो वो वो आपको आपके बाल काटने होंगे क्या रहे बाल काटने है हमारे वंश्का मान सम्मान गौरव सब इसी चोटी में है इसे नहीं काटेंगे तभी तो मुझे भी घुसा आगया आफ्टर और पांसो करोड के लिए आप अपने बाल काट दोगे सर जाने दीजिए अगर यह नहीं तो कोई और सही बोलिये ना मामा आपको उसे बीच में लेकर आते हो तुम ठीक है ठीक है बाल कटेंगे दुबारा आजाएंगे लेकिन पांसो करोड दुबार आएंगे क्या अधाजी बाल काट देंगे तो यहोगा यहोगा बालों को काटा जरुरिह गो पहले मेरे पिताजी के बाल काटो कि यह सुबह राओ कौन है उसकी फैमिली कौन है मैं कितना सोच रहा हूं पर याद नहीं आ रहा लेकिन उसे मेरे बारे में सब याद है अरे तुमने वो जो मेमरी बताई दी वो क्या था सब कॉंचियस मेमरी पावर सच में ऐसा ही कुछ हुआ होगा क्या मुझे भी ऐसा ही लग रहा है तो आपको यह मानसिक संगर्श बहुत होकर सूसाइट करने की नौबत आ जाएगी और आप लोगों को देख कर बहुत खुशी हो रही है आप लोगों में बहुत चेंज आया है आप से दिल मिल गया तो बस हम लोग बदल गए ओ इस ओके आपके फैमिली मेंबर से एकता से रहते हैं ना साधारण एकता नहीं बहुत मजबूत एकता है क्यों रहे मुर्ती हाँ सुबाराओ जी इनके परिवार का जोड़ तो इतना मजबूत है कि टूटेगा रिष्टा पक्का करने के पहले मैं कुछ सवाल पूछना चाहाँ आपसे क्या रहे चिट्टी बाबुजी अनेजुकेटेड है पढ़ाई की ही नहीं टेंशन की कोई बात नहीं है मैं पढ़ाई के बारे में कोई सवाल नहीं पूछूँगा चिट्टी नाइडू जी आपकी बीवी का जन्व दिन कब है कम अन ब्लैकोट बोलो ना उं ई शर्मा क्यों रहा है हर साल अठारा मई को मेरा बर्थडेद ज्वहार की तरह मनाते हैं मैं तो मना करती हूँ कि यह सब मत करो लेकिण यह सुनते कहा आं है अब सब के सामने बोलने में शर्मा आरहे है आज की परसनालिटी को शर्माना सूट नहीं करता है। आचानको पूछेंगे तो शरम तो आएगे ना। पिए जाने मेलावास, ऑगना है.А? मेला ही मुझे पता नहीं यह मुझे क्यों बूछ ला है। चाचा जी जिसấदेश को स्वतंतरता मिली तुछ जिन की स्वतंतरता चिन गई। की मजा करते हैं आपकी बीबीयों को कैसे बुलाते हैं मतलब नाम से नहीं बुलाते हैं मेरे बेटे और भाई को बुला के तुरंत मुहृत चाहिए क्या आप टेंचन मतलो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता अपने भाई को गाउं में छोड़कर आप ए रिष्टा पक्का करने के लिए आ गए आपने उनके बारे में गलत समझा सर आपकी तरह वो दोनों भी बहुत क्लोज हैं गाउं में रामलक्षमन ब्रदर्स कहते ह हां फर्क नहीं पड़ता फिर ये गाउं में रामलक्षमन कैसे हुए हां वो है लेकिन अभी गाउं में नहीं बोल रहे थे सही कहा बताओ रहे मूर्ती सुभाराओ जी और लक्षमी जी मेरी बात सुनिए मैं आपके फैमिली मेंबर जैसा हुना आपसे जूट नहीं बोलू कैसे आप टेंशन मर लीजिए सर वो मामा जी पर छोड़ दीजिए इतना किया है तो यह नहीं कर जाते हैं क्यों मुझे नहीं पता उस पेड़ी नाइडू को किसी भी तरह ले कराना है अरना मुर्ती तेरा सर काटके अपने पोत्य को दे दूँगा फुट बॉल चाहिए फ असी देखके लग रहा है कि जल्दी ही रोने वाले हैं गुट मॉर्निंग एबरीबड़ी स्वारी इंट्रॉप्शन सभी का वैल्वेशन का इंफोर्मेशन ले लो किसी को छोड़ना मत ओके क्विक क्विक हाय पुजा हाव यू फाइन अंकल ए तुम इस रड़की को कैसे जानते हो कौन हो तुम यहां किस लिए हो उजा के पापा बिजनेस के लिए हमारे पार से कर्ज लिए है वो चुकाई बिना मर गए अमेरिका में उनका प्रोपटी सीज गया तो सो कोड़ मिला और सो कोड़ बैलेंस है यह लड़की अपने पापा की गैरेंटर है क्या हो ता और किसके लिए मैं समझा नहीं हिंदू लोग के अनुसार शादी के बाद पती की प्रोपर्टी में आधा इसा पत्ति का होता है और वह हम ले कर जाएंगे यह क्या करें पेटी नाडू जी लोग यह ऐसा है अरे का है का लो सुसूर जी की तक्दीर है पर बैंकू अभी शा दूसरा रिष्टा नहीं देख रहा बेटी तुम ज़रा अंदर जाओ अरे मैंने कहा ना जाओ यह लड़की दहेज में करजा लेकर आएगी क्यों रहे मूर्ती तू दाल चावल खाता है या घास खाता है इतना अच्छा रिष्टा मुझे बताए भी ना चिट्टी के पास कर ली मामा जी आप टेंचन में लो मुझे का आइडिया है कैसा इडिया हमारे शिकागो सुबाराओ जी उनके चोटे भाई के बेटे के लिए रिष्टा देखने आरे कहा था ना चोटे बाई रिच्छी शुबाराओ और डलास ना बाई हैं बताए था ना यह ने बता था आप में पता है मामा जी बताया होगा अब मुझे क्या करना है नाइडू जी के लिए रिष्टा फिक्स कर दो हमारे मामा जी जो बोलते हैं वो सुनते है मूती, तू शो नहीं करता, पर टेलेंट तेरे अंदर कूट-कूट के है. मुझे भी अभी यह पता चला है. मामा जी, क्या है? वो बात भी बता दो ना? कौन सी बात? वही मामा जी कंडिशन्स के पारे में है. वरना बाद में नहीं बता है, फील होगा. सही कहा. पेड़ी नाइडू जी, पर उनकी कुछ शर्ते हैं. भाया, कितने दिन हो गए आपसे मिले हुए? तेरा कभीनापन मुझे पता है कि तू किस लिए आया? तुम भी क्यों आयो, अच्छी तरह से पता है. मूर्ती के वज़े से बड़ी मुसीवत से बाहर आये हैं. मुसीवत से नहीं, गारी से आये हैं. बड़े मामा जी, मुझे अरजेन दस लाख रुपए चाहिए. ओगे ऐसका. दस लाख रुपए? पर किस लिए? अरे मामा जी, शादी की डेट पास आ रही है ना, तो कपड़े खरीदने हैं, ओनमेंस खरीदने हैं, मेक अप का सामाव लेना है. रुको, रुको. रुक गई बोलिये? आजकल तुम्हारी मा सपने में नहीं आ रही हैं क्या? तो दिन से नहीं आ रही हैं मामा जी. ऐसा मत कहो, मेरे सपने में आ रही हैं. फिर उन्होंने कहा, देखो मेरी बेटी की जिंदगी बरबाद मत करो. मेरा हाथ पकड़कर बहुत दुखी हो रही थी. फिर आपने क्या कहा, मामा जी? मेरा बेटा कमीना है, तुमसे शादी के लायक नहीं है. इस शादी को यहीं रोग दो. इतना कहने के बाद मेरी बेटा सपने में ही जोर-जोर से रोने लगी. मामा जी, आप रोना मत मामा जी. बड़ा बेटा कमीना है, तो मैं छोड़ने बेटे से शादी करूँ. बेटी, ये काम मत करना. मेरा बेटा उससे भी बड़ा कमीना है. तुम्हारी माने बड़े मामा है इसलिए हाथ पकड़ कर बोला अगर मैं होता तो वो कला ही दो बादेती सच्छी मामा जी हाँ इसलिए हम दोनों ने मिलकर कुछ डिसाइड किया है क्या डिसाइड किया है बताईए भीया कुछ खास नहीं पहले हम दोनों इन कमीनों की शादी करेंगे उसके बाद कोई अच्छा लड़का देखके तुम्हारी शादी कर देगे शर्माना मा ठीक है न बेटी ठीक है मामा जी बेटी इस बार मा सपने में आये तो छोटे मामा अच्छे है ऐसा बोलना उनसे भी बतांगी मामा जी, आपके बारे में भी बता आउंगी बहुत अच्छा मैनेज किया शर्माना मेनेज तो हो गया अब अगर वह नहीं आया तो तुमारे मामा का सिर मैनेज होगा ऐसी बात मत कि शीर लेकिन अच्छे इंसान के साथ हमेशे अच्छा ही होता है ऐसा मामा जी बोलते रहते हैं यह भांजे तू इदर यह सब बात छोड़ यह शिकागो सुभा राव को एक भाई है यह तो पता है उसका नाम नागेश्वरे यह किसने बताया आपने बताया ना सर मैंने बताया तो ह यह कौन है इसलिए नागेश्वर आपको भी नमस्कार और यह क्या है अरे हमारे मैं डॉल मोर्थी जी आप अधोडे मोटे हो नमस्कार मोर्थी जी अरे तेक्या रहे ओओ नमस्कार करो नमस्कार क्यों सर आप कहेंगे तो आए जांगे बोला था ना ये क्या मैंने क्रियेट की हुए क्यारेक्टर्स में जान कहां से आ गई आपकी पावर ही यह सी है सर मतलब मैं ब्रह्मा जैसा ही हूं में इतना पावर्फुल होने के बाद भी मैं इन बेवकूफों के लिए काम कर रहा अब तो पता चल गया ना सर ये बात किसी से कहना मत क्यों सर मेरे पावर का इस्तमाल करके मैं एक नई कहानी बनाना चाहता हूं अगर मुझे मुझे मौका मिला तो एक नई दुनिया ही बना डालूगा सच कहूं तो आज मुझे बहुत खुशी हो रही है मेरे साथ भी इतने अमीर लोगों की बेटी के साथ शादी होने वाली है तो खुशी से पागल हो जाओं चिट्टी पैसे का क्या है आता है और जाता है इंसानी सब कुछ है क्या कहते हैं ओ वेल से शम्थी जी इसलिए करती हैं खाली जाए में अच्छा फिर तो वह देश बहुत पीछे है क्यों भाइया है यह क्या पापा इसकी भाशा कैसी है भाशा में क्या रखाया हमें तो कैस्ट चाहिए ना ओ मिस्टर मूर्थी प्लीज जोइन अस तुम रुख जाओ देखे संधी जी इतना सीधा होना भी अच्छी बात नहीं है जानवर घर के आगे और कुटे घर के पीछे अच्छे लगते हैं क्या कैते हैं ऐसी बात नहीं है मूर्थी के वज़े से यह रिष्टा हुआ है तो क यह सर उनको पता नहीं है क्रियेटर्स को गुसा आया तो क्या होगा क्रियेटर्स भी इंसानी है ना हमारे भी इमोशन्स होते है इसको तो मैं नहीं सर दाट कूंच जाएंगे आपके संधी जी इन्हें आप पहले से जानते हैं क्या जी हां बिल्कुल यह हमारे फैमिली फ्रेंड है यह वर्ल्ड बैंक इस पोजीशन में है तो उसका कारण है मेगा ब्रदर्स हैं सर ऐसा क्या किसी ने बोला है कि दुनिया बहुत चोटी होती है कोई और नहीं सर मेरे मामा जी मुझे तो याद नहीं मुझे याद है मामा जी मुझे याद नहीं तुम्हें कैसे हैं हम यहां जरूरी बात कर रहे हैं और तुम दोना डिस्ट्रब कर रहे हो मुर्ती जाओ अनपढ़ कहीं कैसी हो बेटी को अंकल अरे मिस्टर राओ आपका यहां होने एक सप्राइज है जरूरी काम के लिए आया हूं आप यहां कैसे अपनी बेटियों का रिष्टा लेकर के आया हैं हम पेटी नाइडू जी इस सच है क्या आरे इन्होंने बताया ना यह सच है आपकी भांजी की शादी आपके बेटेस नहीं हो रही है क्या मतलब वही राओ जी वशिंग्टन म मर गए थे ना उनकी बेटी पूजा और इनकी भांजी है यह लड़की तो बहुत अच्छी है आपकी बेटों में से इसके साथ रिष्टा कर लेते बाहर रिष्टा क्यों देख रहे हैं आप वही फैमिली में शादी करेंगे तो बच्चे ठीक से पैदा नहीं होंगे ना आ माब आपकी आपकी भांजी आपके घर पर है तो हमारी बेटियों को आपके घर भेजना क्या अच्छा रहेगा मतलब यह शोबा थोड़ी देखा ना यह सब हमें शोबा नहीं देता संधी जी आप पहले अपनी भांजी की शादी करवा लेजिए उसके बाद हम अपनी केंगे इतने रिन तो हो गए चुप करो आप क्यों सतारे उनको उनको गुस्सा आगया तो रिष्टा कैंसल समझो मेरा तो कोई सोचता ही नहीं उन्होंने इसे भी अपनी जाल में फसा लिया है सर आपसे बात करनी है सर लेकिन अखेले में किस से बात कर रहे हो पता है आप मूर्ती जी है न उस मूर्ती के बारे में दुनिया को पता है लेकिन दुनिया को इस मूर्ती के बारे में नहीं पता अरे बाहर एक और दुनिया भी है प्रभू बंद रखो मुझे मत बताओ बा मुर्ती भाई मैं आपका दुख समझ सकता हूँ आप हिम्मत से काम अरे ये दोनों क्या कर रहे हैं और मामा यहां बेटे हो अंदर शिका को सुबारा आपको बुला रहे हैं चलिए उठीए अब ड्रामे बाज तेरे बारे में मुझे बात करने दो हां कौन बुला रहा था वो शिका को सुबाराओ जी तेलास नागेशवर नहीं बुला रहा था लक्ष्मीर भी नहीं बुलाया क्या हूँ मर्गा तेरा मामा मैं नहीं हूँ तेरा मामा मैं ब्रह्मा हूँ मैं क्रिएडर हूँ आपकृटी जी मुर्तीजिय मुर्तीजिया कंट्रोल यर्सेल्फ पापो में बढूंगा बात में डमल्ड एक मिनट भी रुका तो तेरा गला दबादूगा जा यहां से एक मंची बिखाए तुछ चला गया से मारना है तुने ये क्या मिटिंग करवाई अभी के अभी हमारी लड़की के लिए लड़का कहां से लेकर आएंगे इस रिष्टे को आप लोग भूल जाएए वो लोग जान भूज कर शर्ते रख रहे हैं आप दोनों में से कोई भी एक पूजा को बहू बना लो मतलब हमारी पूरी प्रोपर्टी वो बैंक वाला लेकर जाएगा तो हमारे हाथ में क्या रहेगा मैं ऐसा नहीं होने दूगा नहीं नहीं जाब ने भांजे को बला वो तो नहीं है गाउं भेज दिया यहां इतनी बड़ी प्राब्लम है और तुमने उसे गाउं भेज दिया तेरा सरकार डालूगा मूर्थी क्या है उसकी फैमिली उसके लिए रिष्टा देख रही है इसलिए भेजा फैमिली में रिष्टा देख रहे है मैया आई बास समझ में क्यों रहे मूर्थी तेरे भांजे के नाम पर प्रोपर्टी उगरा है उसके पास क्या प्रोपर्टी ह पर पहले हमारी बात देखो तुमारा सुभाव हमें अच्छा लगा इसलिए हम चाहते हैं कि हमारी भान जी के शादित तुमसे हो जाए क्या कहते हो मेरा क्या है सर मामा जी जो बूलेंगे वह करूँ मेरी बेहन पुराने खयालों की है इंटरकास मेरेज उसे नहीं चलेगी यहां खाने के लिए खाना नहीं है और तुम्हें कास्ट की पड़ी है मुझ बंद करो और भईया की बगमनो बेटी पूजा आ रही हो क्या हुआ मामा को कोई शादी के मंदब से लेकर गया है ऐसा संतोष रिड़ी सबको बोल रहे थे सर ये बात उनको पता चली तो बहुत बड़ा जगड़ा हो जाएगा तो ये तुम्हारी प्राब्लम है जरा संतोष को बोलाना पाइलागो परभू सुनो संतोष ये बताओ पूजा को मंदब से कौन लेकर गया था हो चुट बोलता है पूजा को मंदब से ये लेकर गया था सर बिलकुछ सही का आपने ये वही लकाएँ इसी को मूर्ती जी यहां क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है पर क्या करना है नहीं आ रहा है गोबर उठाने का काम जिन्दा बाद वेरी गुड लेकिन लड़का कौन है यह मूर्ती का भांजा है ओ चंदू हाँ बिलकर बहुत सालों से मूर्ती हमारे हां गुलामों की तरह का मुझ पर इतना तरह सारा है तो मुझे दो-तीन करोड रुपे दे दीजिये लेकिन आपकी भांजी की मेरे भांजे से शादी नहीं होने दूंगा हूर्ती जाने दीजे नैडू जी माई शादी के लिए हान ही गएगी अब मामा जी ना बोल रहे हैं जब फैमिल में किसी को पसंद नहीं तो मैं भी किसी का दिल नहीं दुखना चाहते हैं तुम्हारा दुख मैं समझता हूं मुर्ते जी जीजा जी के भांजे के शादी होगी तो चंदू रिष्टे में हमारा क्या लगएगा मुझे क्या पता चिल्ला क्यों रहा है बेटा लगेगा जी ओ यू आरा तुम्हें बहुत खुशी हो रहे हैं अब देखना शादी कैसे करेंगे थमाल मचा देंगे क्यों रे नरसिमा कोमा से बाहर आ गया क्या तुदो बोलाता मर जाओंगा आपको एक बात बतानी है क्या हुआ अर्सिमा क्यों चिला रहा है भाई भाई को तो अपने साथ वहीं लेगे गया था कंदू के तरह यह जो कह रहा है सही है क्या सब को इसा बूलने के लिए आप ही ने बूला था नसर अब क्या ड्रामा कर रहे बेलो ब्रेदर कमिंग तू बता पूजा जी को शादी से कौन भगा के ले गया था यही है वो क्यों सर आपने जैसा कहा वैसा ही बताया ने मैंने वो अलाचा उसे ही लिफ्ट दिया था ना दिया तो था इसलिए आप लोग मुझे यहां लेकर आए हो क्यों गुरु जी आपकी बात को फॉलो कर रहा हूं अभे क्या फॉलो कर रहा है एसे महां उसे छोड़ो रहे वो क्या बोल रहा है कुछ खास नहीं सम्धी जी, सर में चोट लगी थी ना, तो पागलों जैसी बातें कर रहा है ओ आइसी, ओ नहीं भाई, क्या हुआ की बाई, तुम कोमा में थे, तुम्हें कुछ नहीं पता है गुरू, मैं पूरी तरह होश में हूँ और मुझे नहीं पता कि क्या चला है नरसिमा, हमें सब पता है, तुम जाओ, तुम लोग भी जाओ, चलो, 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 चलिए, शुरू करते हैं एप्पी रेडी जी, एक मिरिट, उस दिन लिफ्ट देकर हेल्प की थी, आज जिन्दगी देकर हेल्प की आपने, बहुत बहुत चुक्री है तुम्हारे प्यार के साथ साथ तुम्हारी पूरी फैमिली रिस्क में है, ये कॉंसेप्ट कमाल का है संतोश रेडी तुम सब की खुशियां चाहता है, अल दे बेस्ट, अरे आ रहा हूँ राव जी, आपके आने से हमें हर दिन खुशाली महसूस होती है बिल्कुल सही का, आपके पास बहुत पैसा है, इसलिए रिष्टे को हां कर दिया लेकिन इतने खुशी देखकर पैसे के बारे में तो भूल ही गए ठीक है, जरा रुको ना, राव साथ, चलिए खाना खाते जरा एक मिनिट होगी है दादी, आपके लिए पोन हलो, लक्षमी, खाना खाया क्या, नहीं अभी नहीं, अरे नौ बज गए कब खाओगी, तुन्हें आइसे डीटी है ना, लक्षमी, जल्दी खा लो, अरे मैं खा लूँग, आ फोन रखी, लक्षमी, आई लव यू, मीटू, अरे माप रे, बीवी को फोन करके पूछने, ख हमारे खाने के बाद ही खाती है, वरना काट नहीं जालेंगे, गलत है संदी जी, औरतों की दुनिया बहुत छोटी होती है, उनके पती और घर जितनी, उनके साथ प्रेम से बात करना मर्द की निशारी होती है, इस ओके, कम, लेट्स आप रिंग, रुको जीजा जी, एक मिन मैं अभी आता हूँ, बाभी जी, मैं चिट्टी बोल रहा हूँ, अब एक बार अपनी बहन को फोन दो ना, सुनो, यह तुमारे लिए, मेरे लिए, किसने किया, कहां चले गई, हालो, खाना खाया क्या, नहीं तो, अब तो चा कर रही हो, तुम्हें ऐसी डिटी हो जाएगी एसी सीडी, मतलब, छोड़ो, तुम बेवकूफ हो, ठीक है, लव यू, मतलब, मुर्तक तुम्हें प्यार करता हूँ, लव यू, तुम्हें कैसा लग रहा है, मीटू, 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 क्या, तुम्हें चपल से मारूंगा, महाँ मों, झिटी क्या हो रहा है, माहाँ कराण कर अपने काऊंगा हलो हलो अरे सुनो यह मैं हूँ खाना खाया क्या अभी खाऊंगी जी अरे तुझ जल्दी खालो तुम्हें ऐसी डिटी है न यह आप क्या कह रहें जी है आई लाव यू आई लाव यू मी तुम भी ना अरे जी भी ना ए शेर अरे नाचो रे ए चिच्ची अरे सुना यह बताओ लड़के के लिए तुमने कार बेजी है ना कार लेने के लिए नागपा गया है ना आपने इंशर मतलो नाचो नाचो पिता जी आप भी शुरू हो जाईए थोड़ा सा और खालो बेटा खालो बेटा फिट टाइम नहीं मिलेगा तुम्हे ससुराल जाने के बाद मुझे भूल तो नहीं जाओगी ना आपको क्यों भूलूंगी मामे जी हाई आटी हाई तुम यहां क्यों आ गया बेटा कुछ नहीं आटी चंदू तुझे नहीं तयार हो ना जा हो जाओ तुमेरा क्या है आटी शट पंडी तो चेंज करनी है मुझे हाँ बोलो बडी माँ तुम जल्दी टाइम पे आजाना हाँ चंदू शादी का मंडप का है पता है तुमको नोमा कल्यान मंडप है पूजा को तुम उसी मंडप से उठाकर लेकर आए थे तुम्हें याद है ना कैसे भूल सकता हूँ तुम वही से तुम मेरी स्टोरी स्टार्ट हुई थी अब मजाक बंद करो और जल्दी तियार करो हाँ बलो ना कपपा पापा सब कुछ थोखा है पापा पापा शिकागो सुबराव नहीं है वो लोग नहीं पर नहीं है यहां है रे सब डांस कर रहे हैं तो एक कामकर जल्दी से पूजा को लेकर आजा अरे फोन कट गया हमारे गाओं आके हम कोई पागल बना रहा है एक भी तुम मेंसे एक भी जिन्दा नहीं चाहेगा यहां से अंटिया पूजा को लेकर मंदम में चाहिए मैं आ जाओंगा हाँ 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 है नरसिमा इस चंदुने हमको धोखात दे है सुन मैं पापा के पास जा रहा हूँ तुम मंदम पे जाओ चॉड़ना मत ही से हुप हाई ताइब वोना काई देरो भी हुप कि कि सुने जी वो अभी तक यह आया क्यों नहीं मुझे बहुत डर लग रहा है अज तुम टेंशन मत लो आता है कि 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 हु ड़ तुम झाओ, मैं सभा लूगा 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 तुम झाओ अँआ है लूगा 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 कर ते मृति अभी तक आया क्यो नहीं और चंदू भी नहीं आया है को भी पूजा की कहानी के बारे में पता तो नहीं चल गया मैं भी इसी बारे में सोच रहा हूं तुम चिलाओ क्या हुआ क्या हुआ क्यों इसनी टेंशन में हो अरे कुछ नहीं है कि हम लोग चंदु का वेड़ कर रहे हैं अच्छा उसकी टेंशन है तो वहां देखिए लगता है यह खुदी यहां बै पेड़ी नाइटू जी कितनी देर लगाएंगे आप इस तरह खड़े क्यों है जल्दी से लड़की को लेकर आईए भाईया अपनी बेटी को देखकर मुझे अपनी बहन की आदा रही है मुझे भी कुछ ऐसा ही फील हो रहा है इन लोगों की कंडिशन के चेकर में बेकार आदमी के साथ इसकी शादी करा दी वहां क्या है क्या नहीं इसके साथ राशन भी भेजना पड़ेगा अरे सारी चाहिए कहना पैसा चावल सब कुछ भिजवा देंगे तेरे पास थैंक्स मामा जी मैंने आप सबको तकलीफ दी उसके लिए माफ कर दीजिए ना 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 तुमसे हमें क्या तकलीफ होगी रोमत मेरी बेटी रोमत यहां से हांस की विदा हो रोमत बेटा ना जी का आशिरवा दीजिए है हाटो पिछाड़ों करो रहे है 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 क्या बात है ना गपा इस ने हम सब को दोख गया पापा इसकी बातें सच है क्या बोलो हाँ सच है क्यों किया ऐसा मैं भगावेर पूजा के साथ शादी नहीं करना चाहता था शादी करके ले जाना चाहता था योगी पूजा को भी आप सबकी जरूरत है और इसके माबब के भी इच्छादी की इसकी शादी आपके हाद होंगा इसलिए ऐसा किया नागपा उन्हें छोड़ो पिटा तुम्हेरे भाई को पर हाथ उठाएगा हाथ काट डालूगा पापा उसने हमें दोखा दिया तो हम आपस में क्यों लड़े इसने हमें दोखा नहीं दिया बल्कि हमें इंसान बनाया है जिट्टी भाया अपनी बीवियों को हमने कभी इज़त नहीं दी लेकिन इस लड़के ने पूजा के लिए आज तक जो कुछ भी किया है उस पर हमें बहुत गर्व है इसी ने हम दोनों की फैमिली को एक कर दिया है सोचो इस लड़के ने अगर ये समना किया होता तो क्या आज हम सभी एक हो पाते हैं मेरी बेटी पूजा इतने अच्छे घर में जा रही है ये देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है बच्चों के साथ मिलकर हमने भी आपको तकलीफ दी हमें माफ कर दीजिएगा आप तो कर देंगे लेकिन ये रिष्टा क्यों चैंजिया है असली रिष्टा तो यही है न आप लोगों के यहां से जाने से मुझे बहुत दुख होगा सच कह रहा हूं अगर आप लोग बुरा ना मारे तो हम अपनी बेटी के साथ आपके घर चार दिन रुखना चाहते हैं क्या बोलते हो चंदू मेरा क्या है सर जैसे मामा जी की मर्दी